हेलो एवरीवन, आप सब लोगों का स्वागत है वापस से जीनोमिक के ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पे, और मैं एक बार फिर आपके सामने हाजिर हूँ कुछ नई चीज़ों के साथ, कुछ नए टॉपिक के साथ, कुछ कदम और एम्स की ओर, सफलता की ओर भाई के साथ। फटाफट सारे लोग कनेक्ट हो जाएं बिना समय गंवाए। गुड इवनिंग मेरी तरफ से नरेंद्र सिंहवार, दिगंबर चौधरी, अरे सारे जाटे आ गए क्या आज, ईसु भारद्वाज, आशु धाकड़, पूनम चिल्लर, रंजीत राठौड़, कांता, गीता, न्यूरॉन, सुशील, ललिता, अभिमन्यु, सुभाष, दीपक, मीना शेखावत, पुष्पा, अनामिका ठाकुर, बलवीर गर्ग, पुरुषोत्तम, सबको मेरी तरफ से गुड इवनिंग, शुभ संध्या। सबका जीनोमिक के प्लेटफॉर्म पर एक बार फिर स्वागत है। मैं आपके सामने फिर हाजिर हूँ, जैसे कि मैं होता हूँ कभी कभी बीच में क्लास लेके। तो NORCET की तरफ ये हमारा एक और कदम। वेरी गुड भाई आ गया। हाँ बच्चे, सबको बच्चे love you, God bless you, love you too बच्चे। एंड जय महाकाल, जय महाकाल बच्चे, जय महाकाल। ओके बच्चे स्टार्ट करें। गुरु जी को प्रणाम। आज की क्लास का पहला क्वेश्चन हम स्टार्ट करने जा रहे हैं। पहला क्वेश्चन आपके सामने स्क्रीन पे ये रहा। The first question on screen. Very good, सबको मेरी तरफ से गुड इवनिंग। फटाफट बच्चे कनेक्ट हो जाएं और क्वेश्चन का आंसर करें सारे बच्चे। राधे राधे। फटाफट क्वेश्चन को पढ़ें और आंसर करें सारे बच्चे बिना समय गंवाए।
A home health nurse is visiting a client with the sickle cell any sickle cell disease यानी anemia. Assessment finding include splenomegaly. What is information obtained on the visit would cause the most concern? सबसे बड़ा कंसर्न किस बात का है? सबसे पहले समझने की कोशिश करिए कि क्वेश्चन क्या कहना चाह रहा है। क्वेश्चन कह रहा है कि सिकल सेल एनीमिया है इसको। अब सिकल सेल एनीमिया क्यों है? क्योंकि इसके अंदर सिकल हीमोग्लोबिन पाया जाता है। क्वेश्चन ये है कि सिकल हीमोग्लोबिन क्यों पाया जाता है? क्योंकि बीटा चेन की प्रॉब्लम है। बीटा चेन की प्रॉब्लम कौन से क्रोमोसोम की? इलेवेंथ क्रोमोसोम की प्रॉब्लम है। कौन से क्रोमोसोम की प्रॉब्लम है? इलेवेंथ क्रोमोसोम की प्रॉब्लम है। इलेवेंथ क्रोमोसोम क्या होता है? आंसर है ऑटोसोमल होता है। तो सिकल सेल एनीमिया कैसी डिसऑर्डर है? ऑटोसोमल रिसेसिव डिसऑर्डर होता है। I hope आपको ये बात समझ में आ रही होगी, चीजें बारीकी से समझने की कोशिश करिए, बहुत ईजी लगेगा। तो आपने कहा बीटा चेन की जिम्मेदारी किसके पास होती है? इलेवेंथ क्रोमोसोम के पास होती है। और इलेवेंथ क्रोमोसोम में प्रॉब्लम है तभी बीटा चेन में प्रॉब्लम होगी। इलेवेंथ क्रोमोसोम में प्रॉब्लम है तभी बीटा चेन की प्रॉब्लम होगी, यानी कि इलेवेंथ क्रोमोसोम बीटा चेन की रखवाली करता है। अगर बीटा चेन में दिक्कत है तो ये मान लीजिएगा कि रखवाली ढंग से नहीं हुई है और रखवाली करने वाला किसी न किसी म्यूटेशन से गुजर रहा है, और वो म्यूटेशन क्या हो सकता है? किसी प्रकार का कैसा भी म्यूटेशन किसी भी रीजन की वजह से हो सकता है। तो हुआ क्या है कि बीटा चेन ग्लोबिन चेन होती है। कैसी चेन होती है? ग्लोबिन चेन होती है। और ग्लोबिन किसका बना होता है? प्रोटीन का बना होता है। तो बीटा चेन की सिक्स्थ पोजीशन पर, बीटा चेन की सिक्स्थ पोजीशन पर कौन होता है? आंसर है ग्लूटामेट। कौन होता है? Glutamate is replaced by, glutamate replaced by, replace हो गया किसके द्वारा? आंसर है वैलीन के द्वारा। तो बेटा याद रखिएगा वैलीन लिखा है, वैसलीन नहीं लिखा है। तो वैसलीन से रिप्लेस नहीं होता है, वैलीन से रिप्लेस होता है। बोले एक ही तो बात है, वैसलीन और वैलीन। हाँ तो भूल जाओ तो ऐसा रखना कि वैसलीन बाद में काम आती है, वैसलीन बाद में आती है, मतलब बाद में आता है मतलब किसी की जगह आता है। तो वैलीन यानी, वैलीन यानी वैलीन आया ग्लूटामेट की जगह, और वैलीन अगर ग्लूटामेट की जगह आया है तो बच्चे ये क्या कहलाएगा? सिकल एन, क्या कहलाएगा? Sickle haemoglobin. इससे क्या बनेगा? सिकल हीमोग्लोबिन। और सिकल हीमोग्लोबिन जिसमें होता है उसे कहते हैं सिकल सेल एनीमिया। क्या कहते हैं बच्चे? Sickle cell anaemia. I hope आपको मेरी बात समझ में आ रही होगी। आ रही है? बिल्कुल। सर सिकल सेल एनीमिया के बारे में कुछ और कुछ आपको पता है? मैंने कहा पता है। सिकल सेल एनीमिया के बारे में क्या पता है? सिकल सेल एनीमिया क्या होती है? Most common, most common structural, structural, most common structural haemoglobinopathy.
हीमोग्लोबिनोपैथी, हीमोग्लोबिनोपैथी होती है, स्ट्रक्चरल हीमोग्लोबिनोपैथी होती है sickle cell anaemia, most common. अरे हाँ ना बच्चे, इसके अंदर क्या होता है बेटा, याद रखिएगा ये चीज आपको पता है, इसके दो फॉर्म होती है, एक तो होती है हेट्रोजाइगस, क्या होता है हेट्रोजाइगस होता है, और एक होता है होमोजाइगस। तो आपने कहा फर्क क्या है, मैं फर्क बता देता हूँ। होमोजाइगस का मतलब है क्योंकि रिसेसिव डिसऑर्डर है तो तभी अपनी डिजीज दिखाएगा जब दोनों एलील अफेक्ट होंगी। जब दोनों एलील एक जैसी होती हैं तो इसे कहते हैं होमोजाइगस, और जब दोनों एलील अलग अलग होती हैं इसे कहते हैं हेट्रोजाइगस। तो बच्चे हेट्रोजाइगस और हेलोजाइगस, होमोजाइगस, होमोजाइगस में ये डिजीज हो जाती है, हेट्रोजाइगस में डिजीज तो नहीं होती पर इसे कहते हैं ट्रेट। क्या कहते हैं ट्रेट। तो याद रखना कोई भी व्यक्ति अगर हेट्रोजाइगस ट्रेट रखता है सिकल सेल एनीमिया का, तो दैट इज प्रोटेक्शन अगेंस्ट, इसके पास एक प्रोटेक्शन आ जाता है, प्रोटेक्शन अगेंस्ट, किसके अगेंस्ट प्रोटेक्शन आ जाता है, आंसर है फैल्सीफेरम। ये जो फैल्सीफेरम है, जो कि फैल्सीफेरम क्या होता है, that is the a type of parasite which is cause of the which one is malaria, that is Plasmodium falciparum. तो प्लाज्मोडियम फैल्सीफेरम के अगेंस्ट प्रोटेक्शन आ जाता है, किसमें, हेट्रोजाइगस में आता है, होमोजाइगस तो डिजीज होती है। लिख लिया कॉपी में। ब्लू बलराम गुरुजी मेरे NORCET में पाँच तेईस अट्ठाईस सौ रैंक आई थी बट सिलेक्ट नहीं हो पाया। अगर मैं आपकी क्लास देख लेता तो मैं अच्छी रैंक से सिलेक्ट हो जाता, आपके बारे में पहले नहीं पता चला। बहुत रेयर है कि मेरे बारे में पता नहीं चला हो, पर फिर भी रह गया हो, कोई बात नहीं। जिनको पता चल गया वो सिलेक्ट हो गए, फिर भी वो सारे एहसान फरामोश हैं, फर्क कुछ खास पड़ता नहीं है, बट चल तेरा हो जाता तो ज़्यादा खुशी होती मुझे। किसी बेचारे ज़रूरतमंद का सिलेक्शन हो जाए ना वो ज़्यादा बढ़िया है कंपेयर टू उनके जो ज़रूरतमंद नहीं है। उनके तो वैसे ही अम्मा नहीं है, ना हो तो भी फर्क नहीं पड़ता, बस ज़रूरतमंद का सिलेक्शन होना बहुत ज़रूरी है। लिख लिया बच्चे इतना क्वेश्चन? जय श्री राम। आगे चलें। हाँ आपने कहा सर और बताइए। अब इसके बारे में वन बाई वन करके देखते हैं। मैंने कहा हुआ क्या है, क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। क्वेश्चन क्या कर रहा है, home health nurse visiting a client nurse, इसको sickle cell anaemia disease confirm हो चुकी है। पढ़ लो, चलो बड़ा पढ़ लो, ठीक है बच्चे। आपने कहा इसको स्प्लीनोमेगैली हुआ है, स्प्लीनोमेगैली कैसे हो सकता है? वैसे मेरी बात ध्यान रखना, स्प्रंग ये जो सिकल सेल एनीमिया है इसमें स्प्लीनोमेगैली जो होता है वो इनिशियल साइन होता है। Splenomegaly, splenomegaly स्प्लीनोमेगैली इनिशियली होती है। आपने कहा इनिशियली होती है, मतलब इनिशियली होती है क्योंकि लास्ट में जो रिजल्ट आता है वो आता है श्रिंकेज ऑफ स्प्लीन। क्या आता है बच्चे? Shrinkage of spleen. देखो प्रारंभ में सिकल सेल एनीमिया में स्प्लीन का साइज बढ़ता है, पर बाद में सिकल सेल एनीमिया में स्प्लीन का साइज श्रिंक हो जाता है। पहले मैं बता देता हूं पहले बढ़ता कैसे है। एक बात बताओ, ये सिकल हीमोग्लोबिन है, मैंने कहा इसके अंदर, ये जिस आरबीसी के अंदर है, इस आरबीसी के अंदर है, उसका लाइफ स्पान, उसका लाइफ स्पान कम होगा या ज्यादा होगा? एक बात बताओ, अगर जिस आरबीसी के अंदर हीमोग्लोबिन है, सिकल सेल वाला है, सिकल हीमोग्लोबिन पाए जाने वाली आरबीसी का जीवन काल कितना होगा? बोलो आज के आनंद की जय, बताओ फटाफट कितना रहता है, जल्दी बताओ। सिकल हीमोग्लोबिन को रखने वाली आरबीसी का जीवन काल कितना होता है? जिसका जीवन काल मात्र होता है छह से लेके बीस दिन, सिक्स टू लेके ट्वेंटी डेज होता है मात्र। तो अब इसका मतलब है कि ये आरबीसी का मोर हीमोलाइसिस, ये जो आरबीसी है वो ज्यादा टूटेगी। मैंने कहा तो ज्यादा टूटने से क्या होगा? ज्यादा टूटने की वजह से क्या होगा? ज्यादा लाशें आएंगी। किसकी लाशें आएंगी? आरबीसी की। जब लाशें ज्यादा आएंगी, हिंदी में लिख देता हूं, जब आरबीसी की लाशें ज्यादा आएंगी तो कब्रिस्तान बड़ा चाहिए, कब्रिस्तान बड़ा चाहिए। आपने कहा कब्रिस्तान कौन होता है? आंसर है आरबीसी का कब्रिस्तान कौन होता है? आंसर है स्प्लीन। यानी लाशें ज्यादा आएंगी तो आरबीसी यानी कि स्प्लीन को बड़ा करना पड़ेगा, यानी कब्रिस्तान बड़ा होगा। इसका मतलब वर्कलोड बढ़ेगा स्प्लीन पे, और स्प्लीन पर वर्कलोड बढ़ेगा तो स्प्लीनोमेगैली पाया जाएगा। इनिशियली, इनिशियली स्प्लीनोमेगैली पाया जाता है। I hope आपको मेरी बात समझ में आ रही होगी। आपने कहा डन। उसके बाद, उसके बाद क्या होता है कि जैसे इसमें सिकलिंग होती है, क्या होती है? सिकलिंग होगी, और सिकलिंग होने से इस्चेमिया हो जाएगा। इस्चेमिया होने से क्या हो जाएगा? नेक्रोसिस हो जाएगा, और जब नेक्रोसिस हो जाएगा तो बाद में स्प्लीन का साइज क्या हो जाएगा? श्रिंकेज हो जाएगा। बाद में कम होगा, पहले स्प्लीन का साइज बढ़ता है। हाइपरट्रॉफी नहीं होती है रे, साइज बढ़ता है। समझ आया बच्चे? आपने कहा ठीक है। अब इसका मतलब अगर इसको स्प्लीनोमेगैली है तो इनिशियल है। What information, फा, eat fast food daily for lunch. Fast food खाओ जिससे कि स्प्लीन पर वर्कलोड कम हो जाए। ऐसा मत करो, स्प्लीन वैसे ही काम नहीं कर रही है, फास्ट फूड खाने से कोई सॉल्यूशन नहीं निकलेगा। बोला दारू पी लें, बियर वगैरह की व्यवस्था करवा दें, तो बियर पीने से एक पथरी निकलती है, बियर पीने से पथरी निकल सकती है, स्प्लीन नहीं निकल सकती। और तू चाहता है तेरी यूरिन से तेरी स्प्लीन निकल जाए, ऐसा तो नहीं है ना। या तू सोच रहा है कि स्प्लीन का साइज छोटा होकर निकल जाएगा, किससे? यूरेथ्रा से। वैसा नहीं होता। आपके बियर पीने से, दारू पीने से या चखना खाने से स्प्लीन पर कोई फर्क नहीं पड़ेगा, उल्टी और बदतर हो जाएगी हालत।
आपने कहा बताइए जरा, मैंने कहा that is work as a furniture, work as a furniture move, work as a furniture move. ये कह रहा है कि फर्नीचर को मूव कराना है। याद रखना, what information obtain the visit cause of the most concern. अगर वो फर्नीचर को हटा रहा है, यानी फर्नीचर को शिफ्ट कर रहा है एक जगह से दूसरी जगह पर, अगर फर्नीचर को शिफ्ट कर रहा है एक जगह से दूसरी जगह पर तो क्या फर्क पड़ेगा बेटा? फर्नीचर को उठाने से याद रखिएगा चांस ऑफ रप्चर ज़्यादा है, बिकॉज हैवी लिफ्टिंग, याद रखना क्योंकि heavy lifting is contraindicated, heavy lifting is contraindicate in splenomegaly, contraindicate. आपको भारी चीज़ें उठाने से मना है। आपने कहा पेट से है, ये पेट से नहीं है, स्प्लीन से है ये। ये जो पेशेंट है स्प्लीन से, और स्प्लीन से होता है तो भी भारी वजन उठाना मना होता है। इसका मतलब ये कॉन्ट्राइंडिकेट है, अगर इसने ज़्यादा जोर लगाया तो स्प्लीन रप्चर हो सकता है। And large spleen can cause rupture due to heavy lifting. तो रप्चर को बचाने के लिए, मेरी बात बहुत ध्यान सुनना, रप्चर को बचाने के लिए अगर ये दरवाज़ा फर्नीचर उठा रहा है तो कंसर्न देने की जरूरत है कि भाई साहब मत करो ऐसा, फट जाओगे और कहीं ना कहीं से निकल जाओगे। आई होप आप मेरी बात समझ पा रहे हो। क्लियर बच्चे? So that is the thing we are discussing for. आपने कहा ठीक है, सम टाइम फील फटीग, कुछ समय बच्चे को ये जो है सम टाइम फील फटीग, यानी स्प्लीनोमेगैली की वजह से थकान होती, थकान स्प्लीनोमेगैली की वजह से नहीं होती। स्प्लीनोमेगैली, मेरी बात सुन, फटेगा तो यानी इसको ये जो थकावट है वो तो वैसी होगी। एनीमिया केस में कब आदमी चीता बन के रहता है, एनीमिया में थकावट तो वैसी रहती है, ऑक्सीजन का लेवल ड्रॉप होता है तो बेटा वैसे कम होगा। इसका मतलब है इसका फटीग रहना तो बड़ी प्रॉब्लम नहीं है, पर अगर ये हैवी लिफ्टिंग कर रहा है तो प्रॉब्लम है। Answer is D, answer is D. पहला याद रहेगा बच्चे? Okay, so the first option is first question, जिन जिन का सही हुआ है बड़ी बढ़िया बात है, सवाल बड़ा अच्छा था, अगर हम लॉजिकल सोचो तो बड़ा अच्छा सवाल है। ठीक है बच्चे, कोई बात नहीं, गलत हो गया तो आगे सही होगा, सही वाले गए, कोई बात नहीं बच्चे।
चलो the next question on screen, अगला क्वेश्चन आपके सामने स्क्रीन पे ये रहा, फटाफट क्वेश्चन को पढ़ें और आंसर करें। The next question on screen, जल्दी। आपको देखकर कॉन्फिडेंस फील होता है, अच्छी बात है बेटा, मैं हूँ ही कॉन्फिडेंस देने के लिए। The main purpose to succeed my student, जिन्हें सफलता मिलनी चाहिए उन्हें मैं तो ज़रूर मिलनी चाहिए, ठीक है बेटा, very good. Sperm remain in epididymis for the hours, ये कह रहा है कि स्प्लीन सॉरी स्पर्म जो है वो एपिडिडाइमस में कितने समय तक रहते हैं। बहुत बढ़िया आंसर है, सी सी आंसर आने लगा है। तो ये तो खैर है, नरसिंह ने कहा सी है, इधर ने कहा सी है, निरंजना ने कहा सी है, श्री का भी सी है, राम स्वरूप का भी सी है, ऋतु का भी सी है, नेहा का सी है, पवन का सी है। ये तुम इतना सी सी काहे कर रहे हो, मतलब कोई खास बात पहले पढ़ चुके हो क्या क्वेश्चन? फिर तो सही है, अगर पहले पढ़ चुके हो फिर तो बात ही खत्म हो गई ना, आंसर सी गलत है। तो जो पढ़ चुके हो वो तो ठीक है, आंसर सी हो गया गलत, कोई बात नहीं। पहले हम पहले पहले तुम्हारा आंसर मैंने गलत कर दिया, अब मैं बता देता हूँ उसके बारे में थोड़ी सी आपको जानकारी देना जरूरी है, बहुत उचित है आपको जानकारी देना इसके बारे में, ठीक है बेटा। गुड इवनिंग, गुड इवनिंग सबको गुड इवनिंग है, फटाफट कनेक्ट हो जाइए, ठीक है। आपने कहा सर कहाँ बनते हैं स्पर्म, मैंने कहा सेमिनिफेरस ट्यूबुल्स में बनते हैं, मैंने कहा ठीक है। तो ये जो सेमिनिफेरस, जो सेमिनिफेरस समझ में आ रहा है बच्चे, जो सेमिनिफेरस ट्यूबुल्स हैं, ये स्पर्म यहाँ से बनकर कहाँ चला जाता है? आंसर है एपिडिडाइमस में चला जाता है। आपने कहा एपिडिडाइमस में क्या करता है? अरे रुक तो जा, सांस तो ले ले, बताएंगे क्या करता है एपिडिडाइमस में। एपिडिडाइमस में देखो स्पर्म कहाँ थे? सेमिनिफेरस ट्यूबुल में, और फिर ये कहाँ चला गया? अर्ली पोर्शन ऑफ एपिडिडाइमस में। जब ये एपिडिडाइमस में जाते हैं बेटा याद रखना ये नॉन मोटाइल होते हैं। जब एपिडिडाइमस में जाते हैं तो नॉन मोटाइल होते हैं, यानी गाड़ी चली तो गई है बिना तेल के चलेगी तो हिलती जुलती नहीं है गाड़ी, शोरूम में खड़ी है वैसे गाड़ी है। इसको हिलने डुलने लायक बनाया जाता है, कहाँ पे बनाया जाता है? एपिडिडाइमस के अंदर, जिससे कि नॉन मोटाइल तो कभी भी ओवम को फर्टिलाइज कर नहीं सकता। ओवम तो तेरे दरबार पे आएगा नहीं, तुझे जाना पड़ेगा बहुत लंबा रास्ता तय करके, कहाँ? फेलोपियन ट्यूब के एम्पोला में, वहां जाके बैठा है ओवम। वहां फर्टिलाइजेशन करने के लिए तेरी स्पर्म की मोटिलिटी एकदम फास्ट होनी चाहिए और एकदम तेजी से तेजी से भागता है। ये मान लो कि मैराथन हो रही है, ये मान लो कि स्पर्म की मैराथन हो रही है, और जो मैराथन बहुत लंबी मैराथन हो रहा है, इतनी लंबी मैराथन ये स्पर्म तय कर पाएगा जो नहीं कर पाएगा, जो मैराथन दो दो घंटे के लेके फेंक जाते हैं वो तो रास्ते में खत्म हो जाते हैं। ये वो हैं जो दो घंटे की क्लास को मैराथन कहते हैं, ये वो हैं जो सर्विक्स तक रह गए।
वो जो चार घंटे की क्लास को मैराथन कहते हैं वो हैं जो जो कहाँ पहुंच गए, यूट्रस तक पहुंच गए। जो छह घंटे क्लास को मैराथन कहते हैं जो वो हैं जो फेलोपियन ट्यूब में एंटर कर गए। और जो बारह आठ से बारह घंटे की क्लास लेता है मैराथन वो वो है जो एम्पुला में वेट कर रहा है कि भाई मैं तो पहुंच गया, तू कब आएगी, इतना देर तो हो गई, अब और कितना देर कराएगी। याद रखिएगा बच्चे, समझने की कोशिश करिएगा। तो बेटा ये नॉन मोटाइल होते हैं कौन, एपिडिडाइमस में पहुंचने वाले स्पर्म। अब इनको मोटाइल बनाया जाता है। क्लियर बच्चे? चलो, आपने कहा सर ठीक है पहुंच जाएंगे। अब आपने कहा सर ये बताओ कितने समय तक रहते हैं, कितना समय लगता है इनको मोटाइल कन्वर्ट होने में, मोटाइल कन्वर्ट होने में कितना समय लगेगा, वो इस क्वेश्चन का आंसर है, वो इस क्वेश्चन का आंसर है। पहले एक बार मैं बता दूं, पर रुक जाओ। तो वो समय कितना लगेगा वो मैं बताऊंगा क्वेश्चन के एंड में, पहले और थोड़ी चीजें सुन लीजिए आप। आपने नाम सुना है कैपेसिटेशन क्या होता है? सुना तो होगा, मैंने कहा हाँ, कहा ही नहीं सुना। कैपेसिटेशन क्या होता है? कैपेसिटेशन मैं पहली बार क्लास में बता चुका हूँ, यूट्यूब पे भी बता चुका हूँ। कैपेसिटेशन होता है that sperm must undergo some form of physiological changes the capacitation before the capable to penetrating the egg. ये कह रहा है कि एग में पेनिट्रेट करने से पहले जो फिजियोलॉजिकल चेंजेस आते हैं स्पर्म के, उस स्पर्म के जो फिजियोलॉजिकल चेंजेस आते हैं उसे कैपेसिटेशन कहते हैं। तो ये फिजियोलॉजिकल चेंजेस हैं किसके? स्पर्म के। फिजियोलॉजिकल फिजियोलॉजिकल चेंजेस जो हो रहे हैं किसमें हो रहे हैं? स्पर्म में हो रहे हैं। स्पर्म में जो फिजियोलॉजिकल चेंजेस होते हैं उसे कहते हैं कैपेसिटेशन। क्यों होते हैं? जिससे कि पेनिट्रेशन हो सके। किसका पेनिट्रेशन करवा रहे हो? हो तो चुका पेनिट्रेशन, अरे वो तो अलग पेनिट्रेशन था बे, ये अलग पेनिट्रेशन है। ये वो पेनिट्रेशन है जो ओवम में होगा। कौन करता है? ओवम में तो स्पर्म करेगा ना, ओवम में तो पेनिट्रेशन इन ओवम। अच्छा, तो ओवम में एंट्री करने तक ये जो तैयारी करी जा रही है, वो तैयारी का नाम है कैपेसिटेशन। क्या कहते हैं? कैपेसिटेशन। आपने कहा ये भी ठीक है, कैपेसिटेशन ही हो गया। समझ आया सबको? मैंने कहा आ गया। इन दैट कंडीशन ये जो कैपेसिटेशन है बच्चे ध्यान सुनना, जैसे कि क्या होता है कैपेसिटेशन मैं बताता हूँ। बोला सर स्पर्म अगर अगर एंटर कर गया किसके अंदर, वेजाइना में, तो बोला वेजाइना में फिर तो हो ही जाएगा ना फर्टिलाइजेशन, कोई जरूरी है कि फर्टिलाइजेशन हो ही जाए, कैपेसिटेशन भी तो कोई चीज़ है। मैं समझा नहीं, मैं तो मैं एग्जांपल पहले दिया था यूट्यूब पे, वापस समझा देता हूँ। कानपुर से बारात आ रही है, कहाँ से बारात आ रही है? कानपुर से बारात आ रही है। कहाँ बारात आई? जयपुर में बारात आई।
कानपुर से जयपुर में बारात आई। कानपुर लंबा सफर है, जयपुर तक पहुंचते पहुंचते लोग थक गए। तो जयपुर में उन्होंने क्या बुक किया, एक होटल बुक किया। एक होटल में शादी है। अब होटल में शादी है तो सीधा बारात दूल्हा होटल में जाएगा तो दूल्हे का तो फेस उड़ा हुआ है, पूरा फ्यूज उड़े हुए हैं, दूल्हे ने शेरवानी भी नहीं पहनी, दूल्हा तो लोअर टी शर्ट में घूम रहा है। तो पहले इनको एक जगह रोक दिया जाता है। जयपुर में एक सामियाना नाम सुना, सामियाना, सामियाना वही वाला। तो ये जो सामियाने में रोक देते हैं, अरे सलवार में नहीं, सामियाने में रोक देते हैं। आपने कहा सामियाने में जो रोकते हैं इससे क्या होता है, सामियाने में कुछ समय अगर दूल्हा जब रुकता है तो दूल्हा अपने कपड़े चेंज करता है, कपड़े चेंज करता है, मुंह धो लेता है, अच्छे बालों में जेल वेल लगा लेता है। जेल लगाने के बाद, जेल लगाने के बाद एकदम नई शेरवानी पहन लेता है और फेस पे एकदम परफ्यूम वर्फ्यूम लगा के, बालों में जेल लगा के, एकदम कैप पहन के एकदम तैयार हो जाता है। अब ये कहाँ जाएगा होटल में? तो बेटा ये जो सामियाने में बैठ के जो तैयारी चल रही है ना, वो दूल्हे का क्या हो रहा है, कैपेसिटेशन हो रहा है। क्या हो रहा है, कैपेसिटेशन हो रहा है। अरे स्पेलिंग ऊपर नीचे मत कर देना, कहीं जल्दबाजी में कास्ट्रेशन कर दो, कास्ट्रेशन हो रहा है। कास्ट्रेशन करवा के तो शादी करी काय को रहे हो, रहने दो भैया, कैपेसिटेशन हो रहा है, कास्ट्रेशन नहीं हो रहा है। समझ आया बच्चे? जन्मासा कहते हैं, जन्मासा कहते होंगे, पता नहीं, पर फिर समझ, इसे कहते हैं कैपेसिटेशन। अब तो समझ में आ गया होगा आपको बिल्कुल। आपने कहा सर बताओ फंक्शन क्या है, एपिडिडाइमस फंक्शन क्या करता है, एपिडिडाइमस क्या करता है, फंक्शन के तो नाम पे ये क्या करता है, कुछ फंक्शन बोल रहा हूँ याद रखना। सबसे पहले स्पर्म ट्रांसपोर्ट में काम आता है, स्पर्म के ट्रांसपोर्ट में काम आता है। ट्रांसपोर्ट, स्पर्म के भी ट्रांसपोर्ट होते हैं, आओ तुम ट्रक में नहीं, नहीं ऐसी बातें नहीं, मेरी बात सुनो। Transport sperm from the rete testis to the vas deferens. Rete testis से कहाँ से, रेटे टेस्टिस से और कहाँ तक लेके जाता है, वास डिफरेंस तक लेके जाता है। कौन बच्चे याद रखना, वास डिफरेंस तक लेके जाएगा कौन, epididymis. So epididymis trans help in the transportation of the sperm from the rete testis to the vas deferens. इसमें टोटल समय कितना लगता है, 10 से 15 दिन लगते हैं। बड़ा लंबा सफर तय करना है भैया, इतनी देर में तो परकम्मा हो जाती। तो 10 से 15 दिन लगते हैं टोटल से पहुंचने में। कहाँ से रेटे टेस्टिस से लेके कहाँ तक बच्चे, एपिडिडाइमस सॉरी वास डिफरेंस तक। और क्या काम करता है इसके अलावा, इसके अलावा सेकंड काम इसका याद रखिएगा, इसका सेकंड काम क्या होता है, स्पर्म कंसंट्रेशन। जो स्पर्म, जो स्पर्म कम है और जिनकी कंसंट्रेशन कम है उनको बढ़ाया जाता है, तो स्पर्म की कंसंट्रेशन में चेंज किया, चेंज किया जाता है, स्पर्म की कंसंट्रेशन में चेंज किया जाता है, याद रखना।
एसिडोसिस होगा टू टू कीटोन बॉडी। खाए का एसिडोसिस करवा रहा है स्पर्म का? है स्पर्म ने क्या, स्पर्म ने क्या गांजा पी रखा है? क्लियर है? अच्छा, और क्या काम करता है सर एपिडिडाइमस के? और काम बताओ। थर्ड काम है इसका स्पर्म प्रोटेक्शन, स्पर्म को बचाता है, प्रोटेक्ट करता है। स्पर्म प्रोटेक्शन भी देखो, स्पर्म का पूरा ठेका किसके पास है? एपिडिडाइमस के पास है। और बताओ क्या करेगा? स्पर्म को स्टोर करता है, स्पर्म स्टोरेज, स्टोरेज का काम भी करता है। किसका? स्पर्म का। स्पर्म को मैच्योर करने में भी काम आता है। किसमें काम आता है? मैच्योरेशन ऑफ स्पर्म। कौन? एपिडिडाइमस। उसको मोटाइल करने में भी काम आता है, एक्विजिशन ऑफ मोर्टेलिटी, हाँ या ना? तो मोर्टेलिटी में भी काम आता है। कौन? एपिडिडाइमस। और इसे फर्टिलाइजेशन कैपेसिटी बढ़ाने में काम आता है। ये सारे काम किसके हैं? ये सारे काम किसके हैं? ये सारे काम एपिडिडाइमस के हैं। क्वेश्चन ये है कि एपिडिडाइमस में सर कितने समय तक रहता है? अच्छा, आपस में खेल रहे हो क्या? फिर ठीक है, फिर तो आपने कहा बताइए सर कितने समय रहेगा? आंसर है 18 से 24 घंटे रहता है ये एपिडिडाइमस के अंदर। कितना समय रहता है? 18 से 24 घंटे रहता है। और बच्चे याद रखना 18 टू 24 इस ऑप्शन के हिसाब से इसमें 18 से 24 में एक ही आंसर बैठ रहा है, और वो आंसर क्या बैठ रहा है? 24। तो आंसर जाएगा बेटा ए। क्या जाएगा? ए। क्लियर है बच्चे? चलो अगला question, the next question on screen. फटाफट क्वेश्चन को पढ़ो और आंसर करो जल्दी।
A client is sign of increased intracranial pressure, ICP बढ़ गया है। Which one of the following is the early indicator of deterioration in the client condition? ये कह रहा है कि आईसीपी बढ़ने का अर्ली पूछा है, कहाँ लिखा है? मैंने कहा ये लिखा अर्ली। तो ये जो कह रहा है कि आईसीपी बढ़ने का जो अर्ली क्लिनिकल फीचर है वो कौन सा है, कौन सा बता रहे हैं? तो बेटा याद रखना कि जब हेड इंजरी होती है, जब किसी को हेड इंजरी है या कोई भी प्रॉब्लम है, हेड इंजरी की वजह से आईसीपी बढ़ जाता है और आईसीपी इंक्रीज होने की वजह से दो टाइप के साइन आते हैं, एक तो अर्ली साइन होते हैं और एक लेट साइन होते हैं। एक अर्ली होता है, एक लेट होता है। अरे हाँ ना बच्चे, अब अर्ली साइन के अंदर क्या क्या, पहले लेट के बता देता हूँ। लेट में सबसे पहले जो आता है वो आता है बेटा याद रखना कुशिंग ट्रायड आता है। क्या आता है? कुशिंग ट्रायड। अब कुशिंग ट्रायड आता है तो आपने कहा कौन सा होता है कुशिंग ट्रायड? ट्रायड का मतलब बोले तो तीन, ट्रायड बोले तो तीन। आपने कहा कुशिंग ट्रायड में तीन कौन कौन से होते हैं? तो बेटा याद रखना कि सिस्टोलिक ब्लड प्रेशर जो है वो इंक्रीज हो जाता है ज़्यादा। ऐसा नहीं कि डायस्टोल नहीं होता, डायस्टोल भी होता है पर सिस्टोलिक ज़्यादा होता है। दूसरा क्या है इसमें, हार्ट रेट जो है वो कम हो जाती है और जो रेस्पिरेशन रेट है वो भी कम हो जाती है। तो हार्ट रेट कम होना, रेस्पिरेशन कम होना और, और सिस्टोलिक ब्लड प्रेशर का बढ़ना, सिस्टोलिक बढ़ेगा। आपने एक नाम सुना होगा पल्स प्रेशर का, सुना है? बिल्कुल सुना है पल्स प्रेशर। मैंने कहा क्या होता है? Systolic BP minus diastolic BP. Systolic BP में से डायस्टोलिक बीपी को माइनस कर दो तो इसे कहते हैं पल्स प्रेशर। अब मुझे बता, जब सिस्टोलिक ब्लड प्रेशर बढ़ गया है तो इसका मतलब है कि पल्स प्रेशर वाइड होगा। जब सिस्टोलिक सब सिस्टोलिक बीपी बढ़ेगा तो पल्स प्रेशर वाइड होगा और पल्स प्रेशर वाइड होगा, इसका मतलब क्या है? इसका मतलब ये है कि गैप बढ़ गया, सिस्टोलिक हो गया ज्यादा, डायस्टोलिक रह गया कम, तो गैप हो गया ज्यादा। जितना ज्यादा गैप होगा सिस्टोलिक माइनस डायस्टोलिक का, उतना ज्यादा पल्स प्रेशर बढ़ेगा। तो वाइड पल्स प्रेशर पाया जाता है किस केस के अंदर? हेड इंजरी या आईसीपी बढ़ने की वजह से। तो अब क्वेश्चन को देख लेते हैं। आपने कहा wide pulse pressure, wide pulse pressure late sign होता है, अर्ली नहीं होता। Decrease heart rate, heart rate का कम होना लेट साइन होता है, अर्ली साइन नहीं होता। Fix dilated pupil, dilated pupil late sign है। द प्यूपिल को देखकर कहते हैं कि ये तो मर गए। लेट का मतलब स्वर्गीय, स्वर्गीय होना यानी लेट होना। बेटा याद रखना कि अगर प्यूपिल एबनॉर्मल रेस्पॉन्स कर रही है लाइट के प्रति, लाइट डालने पर प्यूपिल कॉन्स्ट्रिक्ट होनी चाहिए और लाइट हटाने पर प्यूपिल और प्यूपिल डायलेट हो जानी चाहिए। अगर ये रेस्पॉन्स नहीं आ रहा है तो प्यूपिल पर फर्क नहीं पड़ रहा है, प्यूपिल फिक्स डायलेट हो चुकी है, इसका मतलब ये हुआ, इसका मतलब ये हुआ कि इसका जो डेथ का समय है वो लगभग निश्चित हो चुका है, इसकी अब मृत्यु लगभग करीब आ चुकी है। तो किसी की मृत्यु जल्दी नहीं होती, मृत्यु लेट साइन होती है। तो इसका मतलब है कि फिक्स डायलेटेड प्यूपिल ये लेट क्लिनिकल फीचर माने जाते हैं, अर्ली नहीं है। आपसे पूछा सबसे अर्ली साइन क्या होता है? Decrease the level of consciousness, answer is D. सबका आंसर सही था। तो बेटा डी का मतलब है कि अगर किसी के लेवल ऑफ कॉन्शियसनेस में चेंजेस आ रहे हैं तो इसका मतलब वो अर्ली साइन होता है। किसका? आईसीपी बढ़ने का। अब आपने कहा सर हम कैसे निकालेंगे, तुम्हें थोड़ी निकालना है, मैं निकाल के बता रहा हूं ना तुम्हें। ग्लास कोमा स्केल का नाम सुना होगा आपने, सुना है ना बेटा ग्लासकोमा स्केल, सुना है ना? वेरी गुड। आपने कहा सर इसके अंदर ग्लासकोमा इसके अंदर एक तो होता है आई रेस्पॉन्स, एक होता है वर्बल रेस्पॉन्स और एक होता है मोटर रेस्पॉन्स। पढ़ा होगा, आई का होता है एक से लेके चार, वर्बल होता है एक से लेके पांच और मोटर होता है एक से लेके छह। यूनिट का टोटल स्कोर होता है तीन से लेके पंद्रह। आपसे पूछा जाए ग्लासकोमा का मिनिमम स्कोर, मिनिमम स्कोर तीन होता है और मैक्सिमम स्कोर चार होता है। डेड पर्सन, मृत्यु जिसकी हो चुकी उस व्यक्ति का ग्लासकोमा कितना होगा? तीन होगा। कभी भी उसका जीरो नहीं होता, कभी भी उसका स्कोर जीरो नहीं होता। मैक्सिमम होता है कितना बच्चे? पंद्रह, मिनिमम होता है तीन। समझ आ रहा है? अगर किसी का ग्लासकोमा स्केल तीन से आठ है या सीवियर है, इसे कहेंगे सीवियर कहेंगे, नौ से बारह है इसे कहेंगे मॉडरेट, और बारह से ज्यादा है इसे कहेंगे माइल्ड। क्या कहेंगे बेटा? माइल्ड। समझ में आ रहा है बेटा? तो ये ग्लासकोमा स्केल है जो आपके लेवल ऑफ कॉन्शियसनेस के बारे में बताता है, और लेवल ऑफ कॉन्शियसनेस को चेक कर रहे हैं हम किससे? ग्लासकोमा स्केल से। आपके सामने स्क्रीन पे जो चीजें लिखी गई है कृपया करके इनको याद रखिएगा, बुरे वक्त में काम आती है, नहीं तो बाद में तुम जीरो करके आ जाते हो, फिर कहते हो कि मरे आदमी का किस बात का ग्लासकोमा स्केल, मरे आदमी का तो जीरो होगा। अरे जीरो नहीं होगा भैया, मिनिमम होगा, जीरो तो होता ही नहीं है, तो तू करेगा कहां से प्रभु? चलिए बच्चे, चलो अगला क्वेश्चन आपके सामने स्क्रीन पे रहा, फटाफट क्वेश्चन को पढ़ें और आंसर करें। ब्रेन डेड और डेड में क्या फर्क है? अगर कोई आदमी डेड कहला रहा है तो सबसे पहले ब्रेन डेड ही होगा, है ना भाऊ? समंदर गुजर sir, marathon only for paid users information सही है क्या? नहीं, ये इन्फॉर्मेशन पूर्ण रूप से गलत है, ये सही नहीं है। पहले मैंने सोचा था कि मैं पेड यूज़ के लिए ले लूँगा, फिर मैं सोचा कि अभी हेल्थ इश्यू है तो मैं नहीं ले पाऊंगा, तो मैराथन ना यूट्यूब पे होगा, ना पेड़ पे होगा, ना छत पे होगा, ना पौधे पे होगा, ना पेड़ पे, ना पौधे पे, ना यूट्यूब पे, ना छत पे, तो मैराथन नहीं होगी। जो क्लास रेगुलर हो पाती है वही हो तो हो, वही हो पाएंगी। हेल्थ इश्यूज है तो मैं ज़्यादा देर नहीं क्लास ले सकता, बट मेरी शुभकामना आपके साथ है। मैराथन का नहीं है कोई भी अभी कोई चांस, तो आप एग्जाम की तैयारी करिए और अच्छे से पढ़ाई करिए, ठीक है बच्चे। फटाफट क्वेश्चन का आंसर दो सारे बच्चे।
सुनील जांगिड़, होता है बेटा ऐसा कई बार। Mosquito having spotted wings, spotted मतलब के थोड़े उठे हुए और धब्बे वाले जो हैं, जो विंग्स हैं वो किसके होते हैं? चलो फटाफट क्वेश्चन का आंसर दो। आपसे पूछा जाए मॉस्किटो हैविंग स्पॉटेड विंग्स, ये कौन से विंग हैं जो स्पॉटेड होते हैं, मतलब थोड़े उठे हुए होते हैं जिन पे धब्बे धब्बे पाए जाते हैं, तो आपको आंसर मिलेगा। एक बार इसको ढंग से देखिए, जितने मच्छर मैं आपके सामने लाया एक बार ढंग से देख लीजिए कौन सा मच्छर कैसा है। आपने कहा कौन सा बताओ कैसा है, मैंने कहा एक एनोफिलीज है, एक एडीज है और एक क्यूलेक्स है। फर्क दिखाई दे रहा है कुछ? एक है एनोफिलीज, एक है एडीज और एक है क्यूलेक्स। ये कहाँ है? ये तो बैठे हैं तेरे हाथ पे, ये जो है ना स्वप्निल, ये तो स्वप्निल का हाथ है, और ये जो है ना ये न्यूरॉन की पीठ है क्यूलेक्स जिस पे बैठा है, और एनोफिलीज जहाँ बैठी है वो है कैलाश का, कैलाश का पेट। <laughs> तो कैलाश के पेट पे बैठी है एनोफिलीज, एडीज बैठी है स्वप्निल के ऊपर और क्यूलेक्स है न्यूरॉन के ऊपर, ठीक है। तो ऐसे मान लीजिए आप इसको, तो एनोफिलीज, एडीज एंड क्यूलेक्स। अब बताओ इनमें से स्पॉटेड कौन सा है? ये आप इनके बैठने के तरीके देखो, इसका पिछवाड़ा है ना एकदम एंगल है, इसका तुम देखो ना कैसा उठ रहा है, ये, ये एकदम फ्लैट बैठ रहा बेचारा गरीब यूँ, ये कैसा बैठ रहा है, ये नीचे दबा के बैठता है, ये उल्टा बैठता है भाई।
आंसर है Anopheles is having the Anopheles having the spotted wings and elevated elevated back side. ये जो चीजें इस प्रकार का जो पोस्चर होता है वो एनोफिलीज का होता है। तो आपसे पूछा जाए स्पॉटेड विंग्स किस मच्छर के होते हैं, आंसर है बेटा कौन, एनोफिलीज के होते हैं। मनप्रीत कौर, गॉड ब्लेस यू बच्चे। समझ आ रहा है? तो याद रखें बेटा स्पॉटेड विंग। टाइगर मॉस्किटो किसे कहते हैं? टाइगर, टाइगर मॉस्किटो निम्न में से किसे कहा जाता है? जल्दी बताओ फटाफट। टाइगर मॉस्किटो किसे कहते हैं? जल्दी बताओ फटाफट। Tiger mosquito, Anopheles, Aedes, Culex, जल्दी टाइगर बोलो, टाइगर बोलो फटाफट। टाइगर किसे कहेंगे? जल्दी बोलो। Tiger, tiger is Aedes, Aedes को कहते हैं टाइगर, एडीज को कहते हैं टाइगर। कोई पूछे इसकी शेप कैसी होती है, जल्दी बताओ। टाइगर की शेप कैसी होती है? नाम टाइगर, इसकी शेप टाइगर जैसी नहीं होती। ये कुछ इंपॉर्टेंट बातें याद रखिएगा, मैं जो बता रहा हूं सारी चीजें। इसकी, इसकी शेप कैसी होती है, टाइगर की शेप कैसी होती है, जल्दी बताओ। राइट सर, हाँ बिल्कुल। टाइगर यानी एडीज की शेप कैसी होती है, जल्दी बताओ। एडीज की शेप, शेप बताओ फटाफट। वेरी गुड भरत बरसादास, एकदम बेटा सिगार की शेप होती है, याद रखना। सिगार शेप होती है एडीज की, एडीज सिगार शेप होता है। क्वेश्चन चेंज, निम्न में से कौन से मच्छर का लार्वा, इंपॉर्टेंट है बेटा, निम्न में से कौन से मच्छर का लार्वा वाटर की सरफेस के, वाटर सरफेस के पैरेलल होता है? बेटा याद रखना, एग्जाम में जब पूछेगा ना तो आपको ये बात याद रहेगी, पढ़ लेते तो और अच्छा रहता। तो वाटर सरफेस के पैरेलल कौन से मच्छर का लार्वा बैठेगा? एकदम जैसे पानी है वैसे ही इस ये मच्छर का लार्वा किसी एंगल पे नहीं होता है, सरफेस के पैरेलल होता है। कौन से मच्छर का लार्वा बाहर जो पानी का सरफेस है उसके पैरेलल होगा? फटाफट बताओ बेटा, फटाफट।
कौन से मच्छर का लार्वा, कौन से मच्छर का लार्वा वाटर सरफेस पे पैरेलल होता है? वेरी गुड, जल्दी बेटा। Answer is, answer is Anopheles. Anopheles का, एनोफिलीज का लार्वा पैरेलल होता है वाटर सरफेस के, और याद रखना एडीज का और क्यूलेक्स का एंगल बनाता है पानी सरफेस के साथ, एंगल विद वाटर सरफेस। ये दोनों के लार्वा जो हैं वो वाटर के सरफेस से एंगल बनाते हैं, पर जो एनोफिलीज का लार्वा है वो पैरेलल होता है। मेरे प्यारे बच्चों, इतना आपको समझ में आ गया होगा। बिल्कुल। बोतल अच्छी है सर, बोतल तो बहुत बढ़िया है भाई, ये बोतल यहाँ की नहीं है, बाहर की है। <laughs> बोतल अच्छी, पानी की बोतल है, बोतल अच्छी होती है। चलो अगला question, the next question on screen. बिल्कुल सही कहा Hardik, Shripada Panda, God bless you. अरे मनसोनिया क्या है? मनसोनिया मच्छर है। फाइलेरिया सुना है? फाइलेरिया उधर के उसी उसी खानदान को चरा को लेकर घूमता ही है। आर्बो वायरस लाओ सर मेरे को गिफ्ट कर दो। A nurse is caring a postpartum client. Which of the following assessment finding would be the reason for concern during client postpartum day? ये कह रहा है एक नर्स के पास एक पेशेंट आया है, पोस्टपार्टम क्लाइंट है, बेबी पैदा करके आया है। Which of the following assessment finding the reason for concern, कौन सी ऐसी बात है जो जिसको देखकर नर्स को ध्यान देने की आवश्यकता ज्यादा पड़ गई? आपने कहा ठीक है।
पढ़ लो तुम लोग, ठीक है। काजल कुमारी क्या रिप्लाई कर दूं बेटा तेरा, बोल, मैं कमेंट्स पढ़ नहीं पाता। Pulse rate 70 to 90 third postpartum day. एक बताओ, किसी इंसान की पल्स रेट 70 से 90 आ रही है, तुम्हें इसमें कुछ गलत लग रहा है क्या? Anything wrong in this pulse rate? मुझे तो इसमें कुछ गलत लगा नहीं, तुम्हें कुछ गलत लगा हो तो पता नहीं, मैं तो इस पर ध्यान दूंगा नहीं। 70 से 80 90 बढ़िया है, कोई प्रॉब्लम वाली बात नहीं है, तो इस पर ध्यान देने की जरूरत भी नहीं है। हाँ, हर्ष बेटा आशीर्वाद दे दिया, ठीक है बच्चे। आपने कहा सर डायूरेसिस हर second and third postpartum day. Diuresis, एक बात सुनना कि ड्यूरिंग प्रेगनेंसी क्या होता है, ड्यूरिंग प्रेगनेंसी बेटा क्या होता है, रिटेंशन ऑफ वाटर होता है, पानी के अंदर रिटेंशन ऑफ फ्लूइड, बॉडी के अंदर रिटेंशन ऑफ फ्लूइड होता है। और जब प्रेगनेंसी खत्म हो जाती है तो ये जो फ्लूइड है इसका एक्सक्रिएशन होता है, और एक्सक्रिएशन किसी भी तरीके से हो सकता है, हो सकता है कि वो डायफोरेसिस हो, या हो सकता है कि पसीना ज़्यादा आए, या हो सकता है कि यूरिन ज़्यादा आए। अगर यूरिन ज़्यादा आ रहा है तो डायूरेसिस कह दीजिएगा, पसीना ज़्यादा आ रहा है तो डायफोरेसिस कह दीजिएगा। दोनों चीज़ें नॉर्मल हैं। ऐसा हर महिला के साथ होता है कि बच्चा पैदा करने के बाद उसको पसीने और यूरिन ज़्यादा आता है, तो ये काम भी एकदम नॉर्मल है और ये काम भी एकदम नॉर्मल है। जो नहीं नॉर्मल है वो ये है कि रूब्रा, सिरोसा और रूब्रा, नहीं नहीं दो बार रूब्रा नहीं आएगा, फिर अगर आ ही रहा है तो अल्बा में क्या कमी है, अल्बा ही ले लो ना, हलवा नहीं कह रहा हूँ, अलवा कह रहा हूँ। हाँ तो वो याद रखना। तो आपने कहा कौन कौन हो गया, मैंने कहा सिरो एक हो गया रुब्रा, एक हो गया सिरोसा, एक हो गया अल्बा। तो आपने कहा जरा लगे हाथ बता दीजिए, तो मैंने कहा रुब्रा, सिरोसा और अल्बा। आपने कहा कलर बता दीजिए, मैंने कहा रुब्रा मतलब बोले तो रेड। आपने कहा ठीक है, और बताओ सर ये, ये सिरोसा है वो कैसा होता है, सिरोसा होता है येलो, कैसा होगा येलो। और अल्बा कैसा होता है, अल्बा होता है ऑलमोस्ट वाइट होता है, बोलने वाली बात है, हाँ या ना। इसमें ज़्यादातर आरबीसी होती है, और कोई पूछा जाए आरबीसी किसकी होती है तो मैटरनल आरबीसी होती है, कहीं तुम फीटल के आरबीसी समझ के कोई काम कर लो इसमें, अरे हाँ है ना। आपसे पूछा सिरोसा किस किस का बना होता है, तो म्यूकस इसके अंदर होता है, इसके अंदर डब्ल्यूबीसी होता है, समझ में आ रहा है, और इसके अंदर एक्सुडेट होते हैं। क्या होते हैं, एक्सुडेट्स। I hope आपको मेरी बात समझ में आ रहा है। इसमें होती है डेसिडुअल सेल, इसमें डेसिडुअल सेल ज़्यादा पाई जाती है अल्बा के अंदर। तो आपने कहा ठीक है, चलो एक बार लगे हाथ ड्यूरेशन बता दीजिए। एक से लेके चार दिन पाया जाता है कौन, रुब्रा। पाँच से लेके नौ दिन पाया जाता है कौन, आंसर है सिरोसा। और दस से लेके चौदह दिन पाया जाता है, आंसर है अल्बा। I hope आपको मेरी बात समझ में आ रही। लास्ट टू लास्ट इक्कीस दिन तक हो सकता है, कोई बहुत बड़ी बात नहीं, दिल छोटा करने वाली, ठीक है। ऐसा होना चाहिए, सिरोसा रुब्रा, सिरोसा के बाद अल्बा आना चाहिए था, जबकि यहाँ वापस से कौन आ गया, रुब्रा। रुब्रा आ रहा है तो गलत है। आपने कहा मतलब बाप रुब्रा आ रहा है तो वापस से ब्लीडिंग चालू हो गई, और वापस से ब्लीडिंग चालू हो गई, इसका मतलब प्रॉब्लम तो रहेगी।
आरोही बोलो ना भाई, लव यू टू बच्चे, गॉड ब्लेस यू बच्चे। लव यू टू तो क्या बोलूँ बेटा, पर गॉड ब्लेस यू। आप सबको मेरी तरफ से बहुत बहुत शुभकामनाएँ। ठीक है बेटा, चलो तो ये जो सारी चीज़ें हैं आपको ध्यान में रहेंगी। प्यारे विद्यार्थियों, अगर वापस से सिरोसा के बाद रुब्रा आ रहा है तो इसका मतलब ये पीपीएच की तरफ जा रहा है, और पीपीएच की तरफ जा रहा है तो कंसर्न तो बेटा देना पड़ेगा ना। तो कंसर्न तो वहीं दूंगा जहां खतरा है, और खतरा बोले तो कहाँ है हर्ष भाई, मैं आपको जानता नहीं हूँ बट आपको बहुत ज़्यादा मानता हूँ, आप बेस्ट टीचर हो, सिलेक्शन के बाद आपसे मिलना है, आपसे बहुत ज़्यादा सीखा है। गॉड ब्लेस यू बच्चे हर्ष, मिल लेना बेटा, मैं तो वैसे ही सबके लिए हूँ, भाई हूँ मैं तो, भाई तो वैसे भाइयों सबके साथ ही रहता है। ठीक है बच्चे, चलो God bless you. Buster man, God bless you बच्चे। आगे चलें, चलो अगला क्वेश्चन। हिमांशु सिंह आते हैं बेटा तेरे कमेंट मुझे याद। गुरुजी थके लग रहे हो आप। अरे थका नहीं हूँ बे, मेंटली थोड़ा सा चीज़ें हैं ना, थोड़ा ओवरबर्डन हो जाती हैं, बट कोशिश कर रहा हूँ। ठीक है, जल्दी बहुत जल्दी बहुत अच्छे रहेंगे, टेंशन मत लो। ठीक है चलो। अरे आंसर बता तो दिया अरे उसका, सी आंसर था उसका, क्या आंसर बता तो दिया। आरती गॉड ब्लेस यू बेटा। Highest contraceptive failure is reported, सबसे ज्यादा कॉन्ट्रासेप्टिव फेलियर इनमें से किसका होता है, जल्दी बताओ बेटा। निराली शर्मा हैप्पी बर्थडे बेटा, गॉड ब्लेस यू। भगवान आपको अगले बर्थडे तक किसी न किसी प्रकार की सरकारी नौकरी में आपकी प्रगति को बढ़ाता जाए और आपकी किसी सरकारी नौकरी में आपको प्रतिस्थापित कर दे मूर्ति की तरह।
हाईएस्ट मेथड बेटा क्या है, आपने कौन कह रहा है, ओसीपी कह रहे होगा, अच्छा कोई बात नहीं, चलो। इन सब में हाईएस्ट जो फेलियर आए, जो फेलियर रिपोर्टेड है वो कि-, किसका है, स्पर्मिसाइडल मेथड। स्पर्मिसाइडल मेथड में पर्ल इंडेक्स, नाम सुना है, पर्ल इंडेक्स सुना होगा। पर्ल इंडेक्स इसका कितना आता है, आंसर है 10 से 25 आता है इसका पर्ल इंडेक्स, जो हाईएस्ट है इसके अंदर। इन चारों में सबसे ज़्यादा फेलियर रेट किसकी होती है, स्पर्मिसाइडल की होती है। आपने कहा स्पर्मिसाइडल में कंटेंट क्या होता है, यदि बता कौन सा स्पर्मिसाइडल ज़्यादातर काम में लिया जाता है, बता बेटा फटाफट कौन सा लेंगे। आंसर है नॉन ऑक्सीनॉल 9। ये जो नॉन ऑक्सीनॉल 9 है ये लिया जाता है spermicidal as a agent in the case of contraceptive. आपसे पूछा जाए कि इसकी मैकेनिज्म ऑफ एक्शन क्या होती है, ये काम कैसे करता है, कौन, आंसर है spermicidal agent that rupture the plasma membrane of the acrosome cap. ये जो एक एक्रोसोम होता है, अरे जो टोपी होती है ना स्पर्म की, जिसमें सर पटक पटक के हेल्यूरोनिक एसिड निकालता है ये, अरे सर पटकता है तभी तो दिल, हम्म, पसीजता है, किसका, ओवम का। जब सर पटकेगा, क्योंकि सर से क्या निकलता है, हेल्यूरोनिडेज। अरे समझ आ रहा है क्या? बिल्कुल। तो आपने कहा उसका, मैकेनिज्म ऑफ एक्शन क्या हो गया, इसका मैकेनिज्म ऑफ एक्शन बच्चे क्या होता है, जल्दी बताओ फटाफट बेटा, बताया था मैंने अभी। बाय रप्चरिंग, ये रप्चर कर देता है, rupture of plasma membrane, rupture of plasma membrane, rupture of plasma membrane of acrosome cap. जो एक्रोसोम कैप होता है उसके प्लाज्मा मेम्ब्रेन को रप्चर कर देता है कौन, ये नॉन ऑक्सीनोल 9, इसे कहते हैं स्पर्मिसाइडल एक्शन। बहुत बड़े हिमांशु साहिल ऑफिशियल, सबको बेटा, सबको अल, सबको मेरा आशीर्वाद है, ठीक है। फटाफट चलो अगला question, the next question on screen, फटाफट क्वेश्चन को पढ़ें और आंसर करें।
रिन्यू नहीं होता, वापस से खरीदना पड़ेगा। ऑनलाइन कोर्स रिन्यू नहीं होगा, वापस से खरीदना पड़ेगा, ठीक है बच्चे। A nurse is caring for a, a nurse is caring for a postpartum client for 2 hours post delivery who is unable to void. Which of the following nursing intervention should be considered initially? इनमें से सबसे पहले क्या किया जाएगा? तो उसने कहा ये तो बहुत सिंपल क्वेश्चन है, 2 घंटे हो गए हैं और टॉयलेट नहीं जा रहा है, तो बताओ फटाफट क्या करना है। देखो ये कह रहा है insert straight catheter to the residue, बिल्कुल सही है, कैथेटर का यूज किया जाता है, तो ए वाले अपनी जगह बिल्कुल सही है। आपने कहा चेक, आपने कहा encourage oral intake of fluid, जितना फ्लूइड लिया जाएगा यूरिन बढ़ता जाएगा, ये भी सही है। Check perineal for swelling and haematoma, कि आप चेक कर लीजिए हेमेटोमा है या नहीं पेरिनियल एरिया में, ये बात भी एकदम सही है। बात है ऐसी नहीं है कि क्या सही क्या गलत है। आप अगर ये बात कह रहे हो तो आप अगर ये मान रहे हो कि 2 घंटे से टॉयलेट नहीं किया तो एक बार फिजिकल असेसमेंट तो कर लीजिए, फिजिकल असेसमेंट कर लीजिए। और फिजिकल असेसमेंट के बाद अगर ज़रूरत पड़े, अगर उसके बाद ज़रूरत पड़े, आफ्टर that अगर नेसेसरी है, इफ नीडेड, अगर ज़रूरत पड़े, अरे हाँ या ना, स्टार्ट ट्रीटमेंट, तब आप ट्रीटमेंट स्टार्ट करिएगा। सीधा ही ट्रीटमेंट थोड़ी कर दीजिएगा, पालपेट करिए पहले ब्लैडर को, देख लीजिए सही है कि ऐसा नहीं है, ब्लैडर अपनी सही जगह पे है या नहीं, डिस्टेंडेड है कि नहीं। अगर डिस्टेंडेड है और यूरिन पास नहीं कर रहा है तो फिर मैं कहूंगा कि इसमें से आप कैथेटर को इंसर्ट कर दीजिए, और अगर नहीं कह रहे हैं तो इसका मतलब है कि सब कुछ फिजिकल एग्जामिनेशन कह रहा है, तो फिर तो उसको मान लीजिए ना। फिजिकल एग्जाम में सबसे पहले सीधा ही करें कि भाई यूरिन नहीं आ रहा है, कि दो घंटे से, दो घंटे से तो तुम्हें भी नहीं आ रहा यूरिन। तुमने लास्ट टाइम जो यूरिन किया था वो 3 घंटे पहले किया था, लास्ट टाइम जो यूरिन किया है वो 3 घंटे पहले किया है, और अब तुम बैठे हो तो तुम भी लगा लो तुम्हारे दो दो कैथेटर, कैथेटर लगा लो जिससे तुम्हारा भला हो जाए। इसका मतलब ये नहीं है बेटा कि अगर दो ढाई घंटे कोई टॉयलेट नहीं जा रहा है तो कैथेटर लगा दो किसी को, चेक तो कर लो ब्लैडर फूला हुआ है कि खाली है। अगर ब्लैडर खाली है तो बात ही नहीं, भरा हुआ है तो लगा दीजिए कैथेटर एक, चाय पी लो।
Thanks to Anil sir. भाई साहब बंदे ऐसे होने चाहिए, चाय देते रहें जिंदगी में, इससे बड़ा कुछ है नहीं। अब बता मूड ऐसे चेंज हो जाएगा ना देखो लपक के, पर चाय नहीं देता कोई मेरे को। हम्म, हाँ हाँ हाँ, ये सब जीवन है चाय बनाने वाले ने सबसे बेस्ट आविष्कार किया चाय का। हो गया, तो आंसर क्या जाएगा? आंसर जाएगा डी। कोमल राजपूत जी तेरा बेटा। अनुसुईया क्लास कब तक चलेगी? चाय मिलती रही तो रात भर। अगला क्वेश्चन, ठीक है हिमांशु अगली बार आएँगे। फटाफट अगले क्वेश्चन का आंसर दे बेटा सारे, जल्दी पढ़ें क्वेश्चन को। हेमा पटेल सर चाय हार्मफुल होती है ना? साँसें लेना भी हार्मफुल होती है। जब साँसें लेते हैं तो चांस ऑफ इन्फेक्शन बहुत ज़्यादा बढ़ जाते हैं, और चांस ऑफ इन्फेक्शन बढ़ते हैं तो न्यूमोनिया के चांस हो जाते हैं। साँसें लेना बंद कर दो जिससे कि न्यूमोनिया ना हो जाए। सही में सही आंसर, वेरी गुड। <clears throat> आंसर आ रहे हैं, चलो 32 year old pregnant women present with 36 week of pregnancy, 36 week की प्रेगनेंसी है। मैंने कहा ठीक। Complain of pain, complain of pain, abdomen, decrease fetal movement, ओह पेन है और फीटल मूवमेंट भी कम हो रहे हैं। अपॉन एग्जामिनेशन ये जो पल्स रेट है वो 96 पर मिनट आ रही है, बीपी जो है वो 156/100 आ रहा है, फीटल हार्ट रेट 128, ये सबसे पते की काम है। मैंने कहा देखो एकदम मस्त वाली है फीटल हार्ट रेट, मस्त वाली है फीटल हार्ट रेट, क्योंकि ये साइन बताता है no fetal distress, no fetal distress, यानी एक ऑप्शन तो मैंने लपक के काट दिया, जब फीटल डिस्ट्रेस नहीं है मतलब नो एल एस सी एस, फिर ये काम तो मैं नहीं करूँगा, इसलिए इसको तो फटाफट काट ही दो। तो जिसने सी कहा है, संजीव चौहान, अमन राज, रचना, इनके तो बहुत बड़े वाले गलत हैं, इनके तो बहुत बड़े वाले गलत हैं, इसलिए मैं सी को तो बहुत अच्छे, सरदार सिंह बहुत बढ़िया। <laughs> तो सी वालों सी मत बनो, इसका आंसर सी मैं काट दिया। आपने कहा ठीक है सर। सिजेरियन कब करते हैं? Caesarean the best indicator is fetal distress. Caesarean का सबसे बेस्ट इंडिकेटर होता है कि जब फीटल डिस्ट्रेस हो तब किया जाता है फीटल के हिसाब से। ठीक है बच्चे, तो सी तो गया, मैंने कहा ओके। अच्छा, on per vaginal examination there is altered blood is seen, वहाँ ब्लड दिखाई दे रहा है, सर्विक्स हो चुकी है सॉफ्ट और 1 सेंटीमीटर हो चुकी है डायलेट, सॉफ्टनिंग सर्विक्स की हो चुकी है, अफेसमेंट हो चुका है और डायलेशन हो चुका है, डायलेशन हुआ है 1 centimetre. What is the preferred management? आपने कहा टोकोलाइटिक दे दीजिए। टोकोलाइटिक दिए जाते हैं कॉन्ट्रैक्शन को कम करने के लिए, कॉन्ट्रैक्शन कम करने के लिए दिए जाते हैं। इस केस में कॉन्ट्रैक्शन कम करने की जरूरत है नहीं, क्योंकि ऑलरेडी फीटल मूवमेंट कम हो रहा है, इसलिए टोकोलाइटिक देकर सर्विक्स जो ओपन हो चुकी है इसको बंद नहीं किया जा सकता, इसलिए टोकोलाइटिक देना इस केस में हानिकारक होगा। भीष्म पितामह 1 सेंटीमीटर डायलेट है, वेट एंड वॉच करो। वेट एंड वॉच करने का मतलब तब होता जब 1 सेंटीमीटर डायलेट होता और ब्लीडिंग नहीं होती, पर यहाँ ब्लीडिंग पाई जा रही है तेरे वेट एंड वॉच के चक्कर में, तेरे वेट एंड वॉच के चक्कर में ये वेट <laughs> इसका परमानेंट वॉच हो जाएगा, तो तेरा वेट एंड वॉच थोड़ा सा रहने दे, ब्लीडिंग का केस है और कितना वेट एंड वॉच करवाएगा भाई, ब्लीडिंग दिख रही है, इसलिए ये वाला ऑप्शन भी गलत है, आंसर जाएगा बी। तो वेट एंड वॉच नहीं करेंगे।
छत्तीस वीक पे लंग्स इमेच्योर, लंग्स मैच्योर होने का वेट करेगा, चौंतीस वीक पे लंग्स मैच्योर हो जाते हैं तेरे भाई, ठीक है। ब्लीडिंग देखा नहीं सर, ऐसे मत देखा कर ब्लीडिंग, तुझे ब्लीडिंग नहीं दिख रही तो तू देख क्या रहा है, तेरा, तेरा ध्यान इस पे है क्या? ए भीष्म पितामह, तेरा ध्यान इस पे तो नहीं था कहीं, हैं? क्या बोला, लग तो सही रही है, बत्तीस साल की है, ज़्यादा पुरानी भी नहीं है, ऐसा तो नहीं है। तू मेन क्वेश्चन पे तो ध्यान दे, तुझे ब्लीडिंग नहीं दिखी, तुझे बाकी सारा सामान दिख रहा है, हैं? ब्लीडिंग नहीं दिख रही, ऐसे कैसे काम चलेगा भाई? भीष्म पितामह, तेरा तो नाम भी भीष्म पितामह है। जिसने अभी तक क्लास को लाइक नहीं करा, सही समय का वेट कर रहे हैं, सही समय भी आ रहा है, चौदह तारीख कईयों का तो यूपीपीएमएस में तो आ ही गया, और सही समय आ रहा है धीरे धीरे, तो सही समय का वेट मत करो, कर्ण की तरह अपना फर्ज पूरा करो, नहीं तो चूक गए तो मेन महाभारत में भूल जाओगे गुरु की दी गई शिक्षा। ठीक है बच्चे, चलो। आपने कहा सर एक बार इंड्यूस, एक बार लेबर का इंडक्शन बता दो। ऐसे को ऐसे ही क्यों सर। अच्छा बच्चे ये क्या है, कंजेनाइटल है बेटा, कंजेनाइटल, मेरा कोई योगदान नहीं इसमें। <laughs> मुझे अपना असिस्टेंट रख लो, चाय भी, चाय दे दिया कर तू मेरे को बस भाई। थोड़ा सा पढ़े आप इंडक्शन ऑफ लेबर के बारे में, आ जाओ। Induction of labour, induction of labour से पहले एक स्कोर चेक करते हैं। नाम याद है किसी को स्कोर का? हाँ याद है, बिशप स्कोर याद है किसी को? बिशप स्कोर, हाँ बिशप स्कोर चेक करते हैं। मैंने कहा हाँ करते तो हैं बिशप स्कोर चेक। आपने कहा बिशप स्कोर में कैसे चेक करते हैं, इसको याद करने का तरीका है कॉल पीड्स, पीड्स बोले तो पीडियाट्रिक, मैं ऐसे याद करता है इसको, call paeds, call paeds, C for क्या है? सी फॉर क्या होता है? C for consistency, consistency of cervix, consistency of cervix. P for, P for position of cervix, P for position of cervix. E for effacement of cervix, effacement of cervix. अरे हाँ या ना। D for, D for dilation of cervix, dilation of cervix. और एस फॉर स्टेशन चेक करते हैं। तो बेटा इसे कहते हैं बिशप स्कोर। लेटेस्ट गाइडलाइन में, लेटेस्ट गाइडलाइन में अफेसमेंट की जगह अब लेंथ चेक करते हैं। ये बात याद रखना, जो लेटेस्ट है उसमें आप लेंथ को चेक करते हैं, अफेसमेंट को चेक नहीं करते। जी हाँ, बिशप स्कोर, कॉल पीट्स, याद रहेगा। हाँ, हटा दिया अफेसमेंट, इसकी जगह लेंथ ले लिया है। ठीक है बच्चे। अरे सुशील लुं-, सुशील लुंडिया, ये तेरा नाम लुंडिया भाई, पढ़ ले तू, क्या श्री को ढूंढ रहा है इधर? अरे तेरे एग्जाम है, पढ़ ले चौदह तारीख को। तो श्री को ढूंढ रहा, श्री किसी और को ढूंढ रही, फिर NORCET तुम दोनों को ढूंढेगा। पढ़ ले बेटा, पढ़ ले, हार्मोन पे कंट्रोल करो और लेवल को थोड़ा सा स्टेबल करो, ठीक है। हाँ श्री कह रही है हाँ भाई क्या दिक्कत है बता, तेरी बहन पूछ रही है भाई। सुशील तेरी बहन आ गई, पूछ ले क्या पूछ रहा बेटा। देखा, इसे कहते हैं पता है लाइव क्लास का फायदा। दो बिछड़े हुए भाई बहन को मिलवाया है मैंने, मतलब इसका श्रेय मुझे जाता है। कमेंट बॉक्स में दो भाई बहन जो बिछड़ गए थे कुंभ के मेले में, उनको मिलवाया है मैंने। तो सुशील और श्री दोनों भाई बहन को मिलाने का श्रेय मुझे जाता है, और ईश्वर की ऐसी ही मेरे पर कृपा बनी रही तो और भाई बहनों को मिलवा दूँगा।
चले, अरे फुल्ली डायलेट तो नहीं है सर, लेबर कैसे करेंगे सर प्लीज। <laughs> मैंने कब कहा कि लेबर करनी है, तू समझ क्यों नहीं रहा? <laughs> मैंने कब कहा कि लेबर करनी है? मैंने कहा लेबर शुरुआत करवानी है, लेबर का प्रारंभ करवाना है, लेबर नहीं करनी। लेबर इज डिफरेंट थिंग और induction of labour is different thing. Induction of labour में लेबर पैदा की जाती है, लेबर होती नहीं है। तो लेबर अपने आप नहीं हो रही है, मैं लेबर को लेके आऊंगा क्योंकि सर्विक्स डायलेट हो चुकी है। मैंने कब कहा इसमें कि लेबर हो रही है, तो इतना सीरियस क्यों हो रहा है कि सर एक सेंटीमीटर तो डायलेट है, आप लेबर कैसे करवा रहे हो, अच्छा लगेगा कि एक सेंटीमीटर में? एक सेंटीमीटर में लेबर नहीं हो सकती, इंडक्शन ऑफ लेबर तो हो सकता है ना। लेबर को स्टैंड, लेबर को इंडक्शन तो करवाने दे, समझे? अब सही है। आपने कहा सर ठीक है। Sir induction of labour start करने के मेथड कौन कौन से हैं, कौन कौन से तरीके से इंडक्शन ऑफ लेबर करवाया जाता है आईओएल? पहला है मेडिकल मेथड, पहला है मेडिकल मेथड, मेडिकल मेथड से इसे करवाया जाएगा। आपने कहा मेडिकल मेथड में क्या यूज करते हैं, एक तो प्रोस्टाग्लैंडिन ई वन यूज होता है, एक प्रोस्टाग्लैंडिन ई टू यूज होता है, बेटा याद रखिएगा, एक मिफेप्रिस्टोन यूज होता है, mifepristone, and we also can use oxytocin, हम ऑक्सीटोसिन को भी यूज कर सकते हैं मेडिकल मेथड में। इस तरीके से आप इंडक्शन ऑफ लेबर करवा सकते हो। बोलो आज के आनंद कीजिए। मेडिकल मेथड के अलावा मैकेनिकल मेथड भी होता है जिसके द्वारा आप इंडक्शन ऑफ लेबर करवा सकते हो। और मैकेनिकल मेथड के अंदर कौन कौन सी चीजें होती हैं, आपने कहा याद रखिएगा, इसका पहला होता है extra amniotic normal saline. Method क्या होता है, extra amniotic, extra amniotic normal saline. Normal saline होता है, कोई पूछे इसमें कितने नॉर्मल सलाइन यूज की जाती है, ओनली तीस एम एल यूज की जाती है नॉर्मल सलाइन। एक होता है लेमिनेरियन टेंट, लेमिनेरियन टेंट का यूज किया जाता है इंडक्शन ऑफ लेबर के दौरान। और एक स्ट्रिपिंग मेथड होता है, स्ट्रिपिंग, स्ट्रिपिंग मेथड होता है। स्ट्रिपिंग मेथड कैसा होता है, मैं स्ट्रिपिंग मेथड कैसे बताऊं, ऐसे हाथ डाल के ऐसे ऐसे सरा देना। अरे जैसे दूध देखा, दूध का वो देखा घी बर्तन से चिपका रह जाता है तो मम्मी कैसे घी निकालती है, ऐसे करके पूरा घी निकाल देती है। देखा, समझ में आ रहा है क्या? अरे जो दीवार पे चिपका है घी उसको ऐसे ऐसे कर देती है ना माँ, तो सारा घी निकल आता है। तो वैसे ही स्ट्रिपिंग करना इसे कहते हैं, ऐसे घुमा के स्ट्रिपिंग करना, नहीं पर वेजाइनल करके आप जो एमनियोटिक सैक है उसके नीचे उस सैक को अलग करना, दीवार से जो चिपका हुआ है, जो यूटेराइन की दीवार से चिपका हुआ है सैक, उसको अलग करना। तो एमनियोटिक सैक और यूट्रस के बीच में ऐसे उंगलियां घुमाना जिससे कि उस सैक अलग हो जाए। किससे? आंसर है, आंसर है यूटेराइन कैविटी से। इसे कहते हैं स्ट्रिपिंग। क्या कहते हैं? स्ट्रिपिंग। अरे प्यारे बच्चों समझ में आ रहा है क्या? बिल्कुल सर कोई और बता दो। मैंने कहा सर्जिकल मेथड और काम में आता है, तो नेक्स्ट है सर्जिकल मेथड। और सर्जिकल मेथड तो इसका एक आपको अच्छे से पता होगा, इसे कहते हैं A R M, artificial rupturing of membrane. तो इसके द्वारा भी लेबर को इंडक्शन किया जा सकता है। आंसर आपको समझ में आ ही रहा होगा। एम्स बेटा आशीर्वाद दे, काय का डिमोटिवेटेड फील हो रहा है, मस्त रह रहे। Akanksha Verma, God bless you बच्चे। चले बेटा अगला क्वेश्चन जल्दी बताओ, फटाफट फटाफट क्वेश्चन का आंसर दीजिए सारे विद्यार्थी, कोई बच्चा बिना आंसर करे नहीं रहेगा। जल्दी जल्दी आन दो, आन दो, फटाफट आन दो बेटा। यस, जब अगली बार क्लास आएगी ना सर की, तुम्हारे एमएसएन वाले सर, उनसे बात करना, ठीक है बेटा। बेटा यस मैं कह रहा हूं ना, अब बार बार कमेंट में एक क्वेश्चन मत कर, इससे क्या ब्लॉक हो जाएगा तो, तो कमेंट अगले में भी नहीं पूछ पाएगा टीचर के। मैं अवस्थी सर लो फील हो रहा है, तू कैसे लो फील हो रहा है भैया? हैं लड़के कब से लो फील होने लग गए? अरे तू कौन सा लो कह रहा है रे, लो फील हो रहा है? लड़के लो फील नहीं करते, पता नहीं आजकल माहौल भी अजीब ही है भैया। पर तू लो फील मत कर, ठीक है, अच्छा नहीं लगता लड़के लो फील करें तो। चलो, recommended daily dose of iodine in child, एक बच्चे के लिए आयोडीन का डेली का डोज कितना होता है, जल्दी बताओ बेटा।
Anjali Patidar sir anxiety हो रही है बहुत, देख रहे हो लड़कों को लो फील हो रहा है, लड़कियों को एंजाइटी, समझ ही नहीं आ रहा कौन कौन सी बीमारियाँ हो रही हैं। आकांक्षा वर्मा बेटा ले दिया तेरा नाम, गॉड ब्लेस यू। चलो कविता जिंगर गॉड ब्लेस यू बेटा। मेरा आशीर्वाद इतना बढ़ जाता है कि मेरे लिए नहीं बचता। <laughs> तुम सबको आप दुआएँ देते देते <laughs> दुआएँ खत्म हो जाती है मेरी, तो भगवान कहता है अब तुझे क्या चाहिए, तेरे हिस्से की तो सारी बांट चुका तू, तेरे सारे हिस्से की तू बांट देता है यूट्यूब पे जाके फ्री में, तेरे लिए अब कोई दुआ नहीं बची, ऐसा ऐसा लग रहा है मुझे। <laughs> चलो अच्छा है। रिकमेंडेड डोज खाटू वाला गॉड ब्लेस यू बच्चे। चलो बेटा सुनो, ये जो डाइटरी, ये जो डाइटरी अलाउंसेस है जो बच्चे के लिए आयोडीन के बारे में बात कर रहा है, अगर ये बच्चा इन्फेंट है, इन्फेंट है तो इसका डोज है 30 माइक्रोग्राम पर डे। अगर इन्फेंट है तो 30 माइक्रोग्राम पर केजी पर डे, पर केजी पर डे होता है। ठीक है बच्चे, ओके। आपसे पूछा जाए कि अगर ये चाइल्ड है तो इसका डोज कितना है, चाइल्ड है तो बेटा इसका डोज है 90 से लेके 120 माइक्रोग्राम पर केजी पर डे। अरे हाँ है ना। अगर एडोलसेंट पूछा जाए, अगर एडोलसेंट पूछा जाए तो इसका डोज हो जाता है 150 माइक्रोग्राम पर केजी पर डे।
और एडल्ट का, एडल्ट का भी सेम होता है 150 माइक्रोग्राम, 150 माइक्रोग्राम होता है, याद रखना। क्वेश्चन चेंज, अगर एडल्ट दे रखा है और प्रेगनेंसी है उसको, या उसको लैक्टेशन है, या तो वो लैक्टेशन फेज में या प्रेगनेंसी के फेज में, बच्चे ध्यान सुनना जो जो बात मैं बता रहा हूँ बेटा, तुम क्या दुआ करोगे बे, तुम कुछ नहीं करते, तुम सब सेल्फिश हो, तुम बहुत मतलबी इंसान हो बेटा तुम। वो तो है ना, मैं ब्लाइंडली आप काम कर रहा हूँ, लिटरली बताऊँ तुम्हारे लिए तो बिल्कुल भी नहीं कर रहा, तुम्हारे पेरेंट्स के लिए करता हूँ, नहीं तुम बहुत मतलब स्पीसीज हो, स्टूडेंट इज वेरी सेल्फिश। तो प्रेगनेंसी के समय 25 माइक्रोग्राम एडिशनल देते हैं, जितना दे रहे हैं उससे ज़्यादा देते हैं 25, और लैक्टेशन के दौरान 50 माइक्रोग्राम एडिशनल दिया जाता है, ये बेटा याद रखिएगा। तो बच्चे का तो आंसर मैं बता चुका हूँ, बच्चे का आंसर ये रहा, आंसर जाएगा बी। अवस्थी ये सही कहा, रियल आईडी से देखो सर की क्लास, अदर कोचिंग वालों, ये एकदम सही है। ये इतने पता है, इतने ठीक हैं, इनकी मेरे बिना चलती भी नहीं है, इनका सिलेक्शन भी नहीं होना मेरी क्लास के बिना, मेरी गारंटी है। और ऐसे सोमड़ी में बैठ के देखते हैं कि भाई साहब कोई इनको क्लास देखते हुए नहीं देख ले, और फिर पता क्या कहेंगे, आफ्टर सिलेक्शन इंटरव्यू देंगे जाके अलग अलग कोचिंग में, फिर कहेंगे हमारा सिलेक्शन वहाँ से हुआ, हमारा सिलेक्शन वहाँ से हुआ। मैं एक एग्जाम्पल बताता हूँ, मैं नाम नहीं लूँगा। एक बच्चे की रैंक थी 52, 51, 52 है शायद, मतलब रैंक फिक्स नहीं है पर मोर देन 50 रैंक थी उसकी लास्ट टाइम, रैंक कंफर्म नहीं है, मोर देन 50 टाइम्स थी। ये गल, ये लड़की थी कोलकाता की, अरे हाँ है ना, तो कोलकाता की लड़की थी ये, ये वेस्ट बंगाल की लड़की है। तो इसको मैंने कॉल किया तो इसने बोला sir my selection just because of you, your YouTube classes is only the source for my selection. तो मैंने कहा अच्छी बात है, एटलीस्ट है ना, तुम्हें ये लगता है कि सिलेक्शन करवाया है तो आप, मुझे बहुत अच्छी बात है, but always appreciate what you get from Genomic. After some time I see her interview and the different channel, और वो कह रही कि मेरा वहाँ से हुआ, वहाँ से हुआ। तो मुझे लगा तेरे, तेरा बोलने से ना बोलने से भाई की सेहत पर कोई फ़र्क नहीं पड़ा, पर मैं सोचा कैसे लोग हैं दुनिया में, what is species they have. वो कॉल पे कह रही है कि just because of you I get the selection, because आपके क्वेश्चन हूबहू एग्जाम में सेम आ गए थे और उन क्वेश्चन की वजह से मैं सिलेक्ट हो गई। और फिर कुछ दिनों के बाद यूट्यूब पे कुछ और ज्ञान दे रही। मैंने कहा चलो कोई नहीं, भगवान फिर भी उसको भला करे, उसको खुश रखे हमेशा, क्योंकि मैं जानता हूँ स्टूडेंट की आदत होती है।
स्टूडेंट की आदत होती है, स्टूडेंट कभी है ना, स्टूडेंट बहुत छोटे छोटे गोल देखता है अपने, बड़े गोल के लायक दिमाग नहीं होता बच्चे के पास। उसको जो लगता है कि अभी जो अच्छा है ना, जो सामने दिख रहा है वही अच्छा है। सर एक और थी तीन सौ तेरह रैंक आई थी, उसको आपको ही मैसेज किया पहले, फिर मैंने देखा उसकी फ़ोटो कहीं और कोचिंग वाला। अरे चलता है ये, मुझे पता है ना सारी चीज़ें। फिर पता क्या होता है, फिर मन खराब होता है कि रहने दो भाई, इनके लिए कुछ मत करो, इन्हें ज़रूरत ही नहीं है, ये लायक ही नहीं इन चीज़ों के। सारी सुनोगे? बातें तो करते रहते हैं मेरे बारे में बराबर, बातें तो करते रहते हैं मेरे बारे में बराबर, पर मेरी हिमायत को तैयार नहीं है। बातें तो करते रहते हैं मेरे बराबर, पर मेरी हिमायत के ब-, को तैयार नहीं है। हैं ऐसे भी इंसान मेरे साथ में आरिफ, हैं ऐसे भी इंसान मेरे साथ में आरिफ, कुत्ते तो हैं पर वफादार नहीं है। चले चले बेटा, आंसर मिल गया, आंसर बी। चलो अवस्थी, ये एकदम सही कहा बेटा Awasthi, every this sentence is perfectly right. अंधा आंखें सही होने के बाद सबसे पहले छड़ी को छोड़ता है।
इमरान गॉड ब्लेस यू बच्चे, फटाफट क्वेश्चन का आंसर बेटा। नया दैया God bless you. After one week after discharge of postpartum client, the client husband called the postpartum unit and asked the nurse, it is it normal of my wife to cry at the drop at head? मतलब नॉन स्टॉप रोती है। I am worried I have done something to upset, मुझे लग रहा है शायद मैंने कुछ उसे गलत बोल के अपसेट कर दिया है। The nurse is the best initial response, nurse का सबसे बेस्ट रेस्पॉन्स क्या है? डी, बी, योगेश ने कहा बी, वीना ने कहा, विनोद ने कहा डी, अच्छा दीपिका ने कहा सी, विनोद ने कहा और पुनीत ने कहा ए, अच्छा शिवानी का बी, अर्चना ने कहा बी। चलो let's consider the way you can decrease her depression. ए सुन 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 सुन, क्या कह रहा है भैया? डिप्रेशन कैसे पता चला तुझे कि वो रो रहा है? रोने से क्या पता चल गया कि वो डिप्रेशन में है? कुछ भी नहीं सर वो डिलीवरी के बाद डिप्रेशन होता है, हाँ होता है, पर ये डिप्रेशन इतना सेंटेंस कहना कि वो रोती है, डिप्रेशन को नहीं दिखाता। डिप्रेशन बहुत बड़ा वर्ड है बच्चे, तुरंत जाके लटक के डिप्रेशन मत आंसर टिक कर देना, दिक्कत हो जानी है। आपने कहा सर क्यों, डिप्रेशन कब होता है वैसे? सर डिप्रेशन इनिशियली नहीं होता, पहली चीज। आपने कहा डिप्रेशन मतलब डिप्रेशन जो है वो मेनली हार्मोन रीजन की वजह से होता है, और depression mainly one to three week after delivery, one to three weeks after delivery ये डायग्नोस हो सकता है आफ्टर डिलीवरी। इनिशियली तो इसको आप डायग्नोस भी नहीं करते, एक से तीन वीक के बाद होता है ये, आफ्टर वन टू थ्री। अरे हाँ या ना बच्चे? आपने कहा ठीक है। और बताओ सर डिप्रेशन होता क्यों है वैसे? इसको डिप्रेशन होने के पीछे दो रीजन है, एक है इसका लेवल कम हो जाना, डिक्रीज लेवल ऑफ, पहला यही है decrease level of oestrogen, oestrogen का लेवल कम हो जाता है। दूसरा है decrease level of progesterone, progesterone का लेवल कम हो जाता है। ईस्ट्रोजन प्रोजेस्ट्रॉन लेवल कम होने की वजह से इसको डिप्रेशन होता है। आपने कहा डिप्रेशन में कैसा फील होता है? सैडनेस फील होती है, एंजाइटी फील होता है, डिस्पेयर फील होता है। इस प्रकार के जो, जो चीजें जब आती हैं महिला में, इसे डिप्रेशन कहते हैं। कहीं लिखा है इसमें एंजाइटी हो रही है? नहीं। कहीं लिखा है वो सैड फील कर रही है? नहीं। कहीं लिखा है कि वो डिस्पेयर हो रही है, ये ये खुद को बर्बाद मान रही है, शी इज ओनली क्राइंग। तो आप इसको डिप्रेशन कंसीडर नहीं कर सकते। साइकेट्रिक का ये बहुत सिंपल सा नॉर्म है, क्वेश्चन में जितना कहे उतना ही मानिए। साइकेट्रिक के क्वेश्चन को सॉल्व करने का सबसे इजी तरीका बता देता हूं, दिमाग में ट्रिक फिट कर लीजिए, जितना क्वेश्चन कह रहा है ना उतना ही मानिए, आप उसके रोने को अनंत व्याख्या मत करिए, वो डिप्रेशन नहीं है। रोग रोते हैं, हर रोने वाला डिप्रेशन नहीं होता। गौरव सर को नमस्कार, सब गौरव सर का स्वागत है जीनोमिक के ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पे, हमारे बड़े भाई, हमारे आदर्श। चलो क्लियर बेटा, आपने कहा और बताओ, आंसर बताओ फटाफट। आंसर चेंज हो गया, क्या आ गया? Try not to worry about, I am sure it is postpartum blue. सबसे पहले बात करते हैं कि पोस्टपार्टम ब्लू होता क्या है, पोस्टपार्टम ब्लूज क्या होता है इसके बारे में देखते हैं। पोस्टपार्टम, पोस्टपार्टम ब्लू क्या होता है इसके बारे में कुछ लाइन दीजिए आप।
ये होता है two to three days after delivery. अब समझिए, two to three days after delivery, ये डिलीवरी के एक दो से तीन दिन के बाद होता है पोस्टपार्टम ब्लूज, कॉमनली प्रेजेंट होता है। आपने कहा क्या होता है? फीलिंग डिप्रेस्ड, वो माँ जो है वो खुद को डिप्रेस्ड फील करती है। मैंने कहा ठीक है, एंशियस फील करती है, ईजिली अपसेट, बहुत जल्दी अपसेट हो जाती है। लिख लीजिएगा कॉपी में, बाद में स्क्रीनशॉट लेके पीडीएफ मांगते हो फिर आप। बहुत जल्दी एंग्री हो जाती है, फीलिंग एंग्री, हर छोटी बात पे गुस्सा हो जाती है, चिल्लाना शुरू कर देती है, रोना शुरू कर देती है। और ये ज़्यादातर विद न्यू बेबी, जो नया बच्चा है उससे ज़्यादातर परेशान होती है। वो रोता है रात को तो ये फटाफट उस पर इरिटेट हो जाती है। पार्टनर पे हो सकती है, जो तुम्हारा पार्टनर है कि तुमने पैदा किया, तुम संभाल लो, मैंने क्या डाउनलोड किया इंटरनेट से इसको। फिर ये खुद रोएगी बिना मतलब के, जो पूछा जाए क्या मतलब है तो नहीं पता, क्राइंग फॉर नो रीजन, रोएगी पर इसका कोई रीजन इसके पास नहीं है, बस इसको रोना है। इसको, इसको सोने में प्रॉब्लम होगी, स्लीपिंग प्रॉब्लम आती है, हंगर यानी भूख चली जाती है, स्लीपिंग एंड हंगर प्रॉब्लम इसमें आ जाती है। किसमें? पोस्टपार्टम ब्लू में। इतने सारी चीजें हैं, क्या तुम्हें क्वेश्चन में इसमें से कुछ भी लिख रखा है सिवाय इसके कि वो रो रही है? कौन सी बड़ी बात कह दी? सिवाय इसके कि वो रो रही है, इसका मतलब कोई बड़ी बात नहीं है, यानी ये ऑप्शन भी गलत है। रोना ही पोस्टपार्टम ब्लूज को नहीं बताता। चलें अब आपने कहा और बताओ सर, अब सी हो गया, can you think some time you might have done to upset, ये कह रहा है क्या आपने ऐसा कुछ किया है जिस वजह से ये रो रही है? क्या आपने कुछ ऐसा किया है जिस वजह से रो रही है? Now you make doubt on the behaviour of husband. अब तुम्हारी बात सुन के कहीं हस्बैंड ना चला जाए किसमें, डिप्रेशन में, कि ये सिस्टर तो मुझ पे डाउट कर रही है, भैया मैंने क्या कर दिया, माता जी मैंने तो कुछ नहीं किया, बच्चा पैदा हुआ इसमें थोड़ा सा मेरा कंट्रीब्यूशन है, इसके अलावा तो कोई खास कंट्रीब्यूशन मेरा है भी नहीं, तब से रो ही रही है ये। आप ऐसे बोल के उस इंसान को गिल्टी फील कराओगे जो उसको, उसको लेके कंसर्न हो रहा है।
तो ये कथन भी गलत है। Have you noticed any pattern the period of crying, उससे पूछिए कि ये रोती है तो कल कैसे रोती है, रो रुक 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 कर रोती है, लगातार रोती है, चिल्ला कर रोती है, किसी पर बात पर रोती है, बिना बात के रोती है। ये सारा पैटर्न पता होना जरूरी है, तब जाकर हम अगला डायग्नोस करेंगे कि हुआ क्या है। अब सीधा जंप मत कर जाना डिप्रेशन पे, पोस्टपार्टम ब्लूज पे, पहले मुझे पता चले कि प्रॉब्लम क्या है। समझ में आ रहा है बच्चे? इसका मतलब आंसर क्या जाएगा, ए। क्या जाएगा, ए। बुद्धि प्रकाश नहीं है पीसीओडी। एक क्वेश्चन पे एक क्वेश्चन को डेढ़ सौ बार टाइप कर दिया, अभी ब्लॉक हो जाएगा तो बुद्धि प्रकाश पीसीओडी से भी जाएगा और एचआई से भी जाएगा। मत ले तू ऑनलाइन, पीसीओडी नहीं पढ़ाते हम, ठीक है। पीसीओडी है, पीसीओडी है, पीसीओडी है। बुद्धि प्रकाश को पीसीओडी की बहुत पीएचडी करनी तेरे को पीसीओडी में। चला अगला question, okay the next question बताओ फटाफट। Cut off duration of priapism, ये जो प्रियापिज्म है इसका कट ऑफ ड्यूरेशन क्या है? पहले आप जानते हो प्रियापिज्म क्या होता है? ये सुनो मेरी बात, ये वाली प्रियापिज्म नहीं है ये कि तुमको हाँ सर ये वाली प्रियापिज्म, ये प्रियापिज्म नहीं है, ये वाली प्रियापिज्म है। तो हाँ ये वाली प्रियापिज्म है, ठीक है। तो आपने क्या सर क्या होता है ये आपको देखो मेरी बात सुनना, प्रियापिज्म होता है prolong and painful, prolong and painful erection of penis. Penis का जो इरेक्शन है वो बहुत समय लेता है इरेक्ट होने में, पेनफुल होता है, और जब इरेक्ट हो जाता है तो काफ़ी समय तक इरेक्ट रहता है। इस प्रकार की प्रॉब्लम को बता भी दो सर, कैसे करूँ कि आप जैसी बनूं, अर्सी कुरैशी कैसे बन सकती है तू बेटा मेरे जैसे? तू अर्सी है, मैं पंकज हूँ। बहुत समझ में आ रही बेटा, अंतर देख रही है तू। अगले जन्म में मोए मुझे मोए लड़का ही कीजो, ऐसी दुआ कर भगवान से, फिर हम बात करेंगे कैसे चेंज हो सकता है। अभी तो पॉसिबल ही नहीं है ना बेटा। ठीक है अर्सी, अब पढ़ ले। दिनेश परेशान मत हो, हो जाएगा सिलेक्शन, ठीक है बेटा, पढ़ता रहे। समझ में आ रहा है क्या? चलो, आपने कहा सर मतलब इन दैट सिचुएशन कि ये जो प्रोलॉन्ग इरेक्शन ऑफ पीनिस है ऐसा किस वजह से होता है? इसका जो प्रियापिज्म है इसके होने के ये जो प्रियापिज्म है, ये जो प्रियापिज्म है इसके होने के दो रीजन होते हैं। एक तो होता है इस्चेमिक और एक होता है नॉन इस्चेमिक। इस्चेमिक का मतलब होता है कि वहां पर जब सिकलिंग हो जाती है और सिकलिंग होने की वजह से जो ब्लड सप्लाई होती है पीनिस को, वो ब्लड सप्लाई पुअर हो जाती है। तो ब्लड सप्लाई जब पुअर हो जाती है तो पीनिस को इरेक्ट होने में समय लगता है। पर क्योंकि वैसो ऑक्लूसिव क्राइसिस होता है तो पीनिस में अगर ब्लड चला गया तो निकलेगा बहुत बाद में, और जब तक ब्लड साइनस में ब्लड भरा रहेगा पीनिस इरेक्ट रहेगा। पीनिस इरेक्ट कैसे होता है? ब्लड साइनस में जब ब्लड भर जाता है, हिंदी में कहते हैं जब रक्त कोटर में रक्त भर जाता है, जब सिसन के रक्त कोटर में रक्त भर जाता है, इस प्रकार के प्रोसेस, इस प्रकार की विधि के द्वारा पीनिस का इरेक्शन हो जाता है। इसका मतलब है कि ये तब होगा जब ब्लड साइनस में ब्लड भरेगा, तो ब्लड भरने में समय ज़्यादा लगता है और भ-, और भर गया तो निकलने में समय ज़्यादा लगेगा, और जब तक ब्लड पीनिस में रहेगा पीनिस इरेक्ट होगा। पर क्योंकि पीनिस को ब्लड जाने में एंट्री पेनफुल होती है तो पेनफुल होता है, प्रोलॉन्ग होता है, सिकलिंग में होता है, और सिकलिंग यानी सिकल सेल एनीमिया में इस्चेमिक टाइप का प्रियापिज्म पाया जाता है। आपने कहा और बताओ, आपने नाम सुना होगा फीमोसिस। फीमोसिस में क्या होता है कि जो फॉर स्किन होती है वो चिपक जाती है, ग्लांस पेनिस की फॉर स्किन पीछे नहीं आती है, इसे फीमोसिस कहते हैं। Phimosis is the condition in which the phimosis is the condition in which the मतलब foreskin of glans penis is not able to retract, जो पीछे की तरफ नहीं आ रही है। समझ आ रहा है बच्चे? तो इन दैट ये जो होगा ये कैसा होगा, ये होगा आंसर है नॉन इस्चेमिक। तो क्वेश्चन ये है कि सर एक बात बता दीजिए कि जो पीनिस जो इरेक्ट रह रहा है वो कितने समय तक इरेक्ट रहेगा? तो वही तो क्वेश्चन पूछा है कि पीनिस जो इरेक्ट रहेगा, प्रोलॉन्ग इरेक्ट रहेगा पीनिस, वो कितने रहेगा? आंसर है चार घंटे। चार घंटे, हाँ। ये बीमारी है, हाँ, इट इज ए डिजीज, ये डिजीज है प्रियापिज्म। चार घंटे तक पीनिस इरेक्ट रहेगा, so that is the disease. सही है, तो समझ में आ रहा है डिजीज के बारे में? बहुत बढ़िया, आगे चलें, फटाफट क्वेश्चन को पढ़ो और आंसर करो सारे बच्चे।
A nurse is caring for a client for the postpartum unit, which of the following, which of the following should the nurse assess first? ये कह रहा है एक नर्स है जो केयर कर रही है पोस्टपार्टम यूनिट में, इन सारे पेशेंट में से सबसे ज्यादा ध्यान वो किस पेशेंट पे देगी, ये क्वेश्चन पूछ रहा है। A primipara receiving 100 mg of meperidine during the labour, ये कह रही है कि वो महिला जो मेपेरिडिन यूज कर रही है 100 mg, इसको सबसे ज्यादा ध्यान में देगी। मेपेरिडिन पेन किलर होता है, आपने कहा एनाल्जेसिक पेन किलर होता है, तो इसको देने से डेमेरॉल कोई खास पेन किलर देने के, हर महिला को पेन किलर दिया जाता है, पेन ज़्यादा होता है तो इसमें पेन किलर देने के बाद कोई खास बात नहीं, हंड्रेड एम जी बहुत ज़्यादा भी डोज नहीं कि मरने वाली हो, तो इसको ज़्यादा ध्यान देने की कोई आवश्यकता नहीं है, पेन है लगा दो दवाई और सो जाएगी। एक gravida second gravida second para, second पहली दूसरी बार प्रेग्नेंट हुई और दूसरी दूसरा बच्चा हुआ, यानी कोई एबॉर्शन नहीं हुआ, दो बार ही प्रेग्नेंट हुई है, दोनों बच्चे सही सलामत हैं। Whose placenta delivered within ten minute after infant, ये कह रहा है प्लेसेंटा दस मिनट में डिलीवर्ड हो गया। एक्टिव मैनेजमेंट ऑफ लेबर में, एक्टिव मैनेजमेंट ऑफ लेबर में पांच से दस मिनट ही लगते हैं बेटा, एक्टिव मैनेजमेंट ऑफ लेबर में पांच से दस मिनट लगते हैं प्लेसेंटा को हटाने में, तो ये तो नॉर्मल है, प्लेसेंटा दस मिनट में हटेगा तो कौन सी बड़ी बात हो गई, इसका मतलब इसमें भी कोई इश्यू नहीं है। आपने कहा एक ग्रेविडा, एक gravida have the fourth para and fourth gravida who experience the labour in one hour, ये थोड़ा ज्यादा नहीं हो गया है? बी के बारे में क्या ख्याल है, बी के बारे में क्या ख्याल है आपका? मैंने कहा देखो होता क्या कि महिला प्रैक्टिस में है, मतलब कि कोई दिक्कत नहीं है महिला को, महिला को किसी प्रकार की कोई दिक्कत नहीं है। आपने कहा मतलब, मतलब महिला कई बार करवा चुकी है डिलीवरी, कई बार बच्चे हो चुके हैं, चौथी बार हो जा रहा है, ये जो बच्चा है इसका फोर्थ बच्चा है। मैंने कहा अच्छा तो फिर तो इसकी तो आदत लेबर नहीं कि, मैंने कहा ये तो लेबर इसी में रहती है हर दिन, हर दूसरे दिन लेबर में आ जाती है। मैंने कहा ठीक है, इन that situation पर वो तो ठीक है, पर एक घंटे में लेबर करा दी, ओहो प्रेसिपिटेट लेबर, ये तो बहुत ज़्यादा नहीं हो गई प्रेसिपिटेट लेबर। और प्रेसिपिटेट लेबर अगर है, पेट प्रेसिपिटेट, अगर प्रेसिपिटेट लेबर है तो बहुत ज़्यादा जल्दी लेबर नहीं हो गई है, और अगर ज़्यादा जल्दी लेबर हो गई है तो इससे फ़र्क क्या पड़ेगा। मैंने कहा देख भैया कॉम्प्लिकेशन हो सकते हैं। मैंने कहा काहे का कॉम्प्लिकेशन प्रभु, कॉम्प्लिकेशन की बात कर रहा है तो बेटा याद रखिएगा अगर बहुत जल्दी से डिलीवरी हुई है तो पक्का मान के चल कोई ट्रॉमा हुआ होगा या कुछ फट गया है जिसे लेसरेशन कहते हैं। लेसरेशन हो गया क्योंकि जब बच्चा धड़ाम से बाहर आ जाएगा एक घंटे के अंदर तो लेसरेशन होगा बर्थ कैनाल का, या फिर ट्रॉमा होगी किसकी, बर्थ कैनाल की। तो बेटा इसको ज़्यादा ध्यान दे दो, नहीं तो एक घंटा के अंदर इसको प्राइमरी पीपीएच हो जाएगा। प्राइमरी पीपीएच होते ही इसकी आत्मा परमात्मा को मिलन हो जाएगी, सेकेंडरी पीपीएच तक पहुंचेगी नहीं, उससे पहले खत्म हो जाएगी। अगर लेबर के दौरान अगर एक घंटे से भी कम समय लगा है तो बेटा लेसरेशन ट्रॉमा बहुत हैवी हुआ होगा, ब्लीडिंग बहुत ज़्यादा होगी, इस पर सबसे ज़्यादा ध्यान देना पड़ेगा, नहीं तो ये मर सकती है। Primipara who have delivered eight pound baby, eight pound baby लगभग तीन पॉइंट छः के जी का है, तो क्या फ़र्क पड़ता है, इतना तो नॉर्मल कर ही लेते हैं लोग। नहीं सर वो वो सर क्या है ना वो आ, मैक मैक्रोसोमिया है, मैक्रोसोमिया चार के जी से ऊपर होता है, क्या का इतना तो नॉर्मल करती हैं यूके वगैरह में, यूके यूके यूएस की महिलाएँ साढ़े तीन के जी का बच्चा तो वैसे ही नॉर्मली कर लेती हैं, तो इसमें ऐसी कोई दिक्कत नहीं है। कंपेयर टू ये माना रिस्क हो सकता है, पर यहाँ देखो एक घंटे में डिलीवरी होगी, इसको सबसे ज़्यादा ध्यान इसको देना पड़ेगा, किसको, बी को सबसे ज्यादा ध्यान देना पड़ेगा जब डिलीवरी एक घंटे के अंदर हो गई है। अरे तू काय का धर्मराज खरोल काय हुआ है बेटे, कहाँ है इसमें चार के जी, आठ के जी में दो पॉइंट दो का भाग दे दे, तीन पॉइंट छः आ रहा है रे। ऐसे मत कर, मेरा मैथ भी ठीक ही है ईश्वरी कृपा से, तू ऐसे मेरे को पागल मत बना बेटा, मैं हूँ नहीं लग रहा हूँ शकल से। ठीक है बच्चे, चले, वेरी गुड। अगला क्वेश्चन फटाफट आपके सामने आ चुका है, जल्दी क्वेश्चन को बताइए और आंसर दीजिए। जिन्होंने अभी तक क्लास को लाइक नहीं करा, चैनल को सब्सक्राइब नहीं करा, इस पाप से जल्दी मुक्ति पाएं, फटाफट करें और समस्या को आगे और न बढ़ाएं, चीजें बढ़ती जा रही हैं। सर फॉर्म में अनमैरिड कर दिया है जबकि मैं मैरिड हूँ, डिवोर्स दे दे बेटा, फॉर्म गलत नहीं होना चाहिए, डिवोर्स दे दे और कह दे मैं तो अनमैरिड ही हूँ। मैं पेरिडिन क्रॉस करेगा ना, रवि गुप्ता का क्वेश्चन सुन लो पहले। मैं पेरिडिन क्रॉस करेगा ना, किसे क्रॉस करेगा मैं पेरिडिन? रवि, प्लेसेंटा को, प्लेसेंटा को क्रॉस करेगा। इधर देख ओए प्लास्टिक के खरगोश, पोस्टपार्टम है ये, बच्चा पैदा हो चुका है, प्लेसेंटा डिलीवर्ड हो चुका है, अब काय को क्रॉस करेगा? तेरी नाक को क्रॉस करेगा मैं पेरिडिन? कुछ भी क्वेश्चन, मतलब चार शब्द आते हैं कहीं भी टिका देते हो।
<laughs> रचना कह रही फॉर्म लगा दे, सिलेक्शन नहीं हुआ तो अनमेरिड ही हो जाना है। बड़ी मुश्किल से एक शादी हुई है, एक ही होती है, बड़ी मुश्किल से क्या हुई है, कितनी करनी थी जो तेरे को। Which of the following not hospital acquired infection? Simple है, एसटीडी। सर एसटीडी नहीं होता हॉस्पिटल में। <laughs> अगर तू हॉस्पिटल में कुछ नहीं करेगा, ऐसा नहीं कि कोई अटेंडर आई और तू बोला अटेंडर वाला ठीक लग रही है तो तू जाके कुछ समझ में आ रहा है, तो वैसा मत करे आना, वो दिक्कत हो जाएगी। बोला कि एक सेटिंग हो गई हॉस्पिटल में, नर्स लगी है, हॉस्पिटल में एडमिट हुआ और ठीक है, पर वहाँ वो नर्स को एचआईवी था, उस अटेंडर को एचआईवी था, और तू जाके बोला कि मेरे को तो हॉस्पिटल एक्वायर्ड इन्फेक्शन हुआ है, मैं तो हॉस्पिटल में जाके एचआईवी हुआ है। हॉस्पिटल में जाके एचआईवी कैसे हुआ? तेरी सांसों से एचआईवी घुस गया तेरे अंदर। एचआईवी एसटीडी तब तक नहीं होगा जब तक तू ऐसे किसी आदमी के कांटेक्ट में नहीं आएगा सेक्सुअली, जब जो जो कि एसटीडी से पीड़ित हो। और तू हॉस्पिटल में एडमिट करवाने जा रहा है कि किस लिए जा रहा है भैया हॉस्पिटल में? हॉस्पिटल में तू इलाज कराने गया है या व्यवस्था करने गया है? तो हॉस्पिटल में ना होते एसटीडी किसी को। हॉस्पिटल में ये हो सकते हैं सर्जिकल साइट इन्फेक्शन होते सकते हैं, यूटीआई हो सकता है, कैथेटराइजेशन सही नहीं लगाया, हाथ बिना ग्लव्स पहने डाल दिया तो हो सकता है यूटीआई हो जाए, न्यूमोनिया भी देखने को मिलता है, सर्जिकल साइट का इन्फेक्शन तो होता ही है, पर एसटीडी कैसे हो जाएगा भैया? तुझे तू एडमिट होने गया हॉस्पिटल में, है? आपदा को, आपदा को अवसर बना दिया तूने, आपदा को अवसर नहीं बनाना है, आपदा को अवसर नहीं बनाना, समझ आया बेटा? याद रखना तुम लोग, एकदम मस्त रहो।
बताइए इसके बारे में कुछ, चलो सुनो। There are मोन, there is the four, mainly four hospital acquired infection, mainly चार होते हैं हॉस्पिटल एक्वायर्ड इन्फेक्शन। सुन लो, हंस लिया हो तो अभी काम की बात सुनो। पहला रेस्पिरेटरी इन्फेक्शन, पहला है रेस्पिरेटरी इन्फेक्शन। रेस्पिरेटरी इन्फेक्शन में कौन सा आता है? पहला आता है इंक्लूडिंग वेंटिलेटर एसोसिएटेड न्यूमोनिया। क्या होता है? Ventilator, ventilator associated, associated pneumonia, ventilator associated pneumonia. ये जो होता है ये लगभग 10 से 15% केस इसके आते हैं हॉस्पिटल में, इसे कहते हैं हॉस्पिटल एक्वायर्ड इन्फेक्शन पहला। दूसरा होता है बैक्टीरिमिया, बैक्टीरि, बैक्टे, बैक्टेरेमिया, बैक्टेरेमिया, ब्लड में बैक्टीरिया की प्रेजेंस होना। आपने कहा सर ऐसा कैसे हो सकता है? ये होता है ड्यू टू इनड्वेलिंग, कोई ब्लड कैथेटर लगा रहे हो ना, indwelling, indwelling vascular, indwelling vascular catheterization, catheterization, example cardiac catheterization, indwelling vascular catheterization की वजह से होता है। इसके भी 10 से 15% केस आते हैं हॉस्पिटल में। दो हो गए। तीसरा है, तीसरा है यूटीआई यानी यूरिनरी ट्रैक इन्फेक्शन, यूटीआई। और यूटीआई होता है related to urinary catheter, related to urinary catheter, urinary catheter की वजह से होते हैं। आपने कहा हॉस्पिटल एक्वायर्ड इन्फेक्शन, ये मोस्ट कॉमन होते हैं, 30 से लगभग 40% केस इसके आते हैं। कुछ तुम्हारी कॉपी में लिखा होना चाहिए इसलिए बता रहा हूँ, ठीक है तुम्हें। और फिर होते हैं चौथे नंबर पे सर्जिकल साइट इन्फेक्शन। कौन से होते हैं? Surgical site infection, surgical site infection कौन से होते हैं? ये सेकंड मोस्ट कॉमन होते हैं। अगर पहला वाला ऑप्शन में ना हो तो ये टिक कर दीजिएगा। सबसे ज्यादा हॉस्पिटल एक्वायर्ड इन्फेक्शन कौन सा है? आंसर है न्यूमोनिया ना यूटीआई। यूटीआई बोला कैसे? हॉस्पिटल के पब्लिक टॉयलेट में चले जाओ और बैठ के सुसु कर लो, 99% तुम्हें यूटीआई हो जाएगा।
एक तो इतनी बढ़िया दुर्गंध आती है अमोनिया की कि तुम उसमें पैर नहीं रख सकते, और बाई चांस घुस गए सरकारी अस्पताल के, सरकारी अस्पताल के टॉयलेट में घुस गए ना तो जिंदे लौटोगे नहीं। एक बार को तुम आईसीयू से लौट सकते हो, पर सरकारी अस्पताल के टॉयलेट से लौट पाना नामुमकिन है। और लौट भी आए तो यूटीआई एकदम तैयार रेडी मिलेगा, और हो सकता है तीन से चार दिन बाद तुम्हारा बेड पेशेंट के बेड के बगल में लग जाए। राधे कृष्ण सर थोड़ा स्ट्रेस हो रहा है, बीमार हूँ, स्टडी नहीं कर पा रहा हूँ। कोई बात नहीं, पूरे साल पढ़ा है तो दो दिन पाँच दिन दस दिन तो तू एफर्ट लगा ही सकता है, आराम कर, कोई बात नहीं बच्चे, मस्त रहे। चार दिन पढ़ने से सिलेक्शन नहीं होगा, पूरे साल पढ़ा है उससे सिलेक्शन होगा, ठीक है बेटा। अगला question, God bless you principal. चलो बेटा, a client is delivered nine pound infant two hours ago, दो घंटे पहले। Client has an IV of D five with oxytocin, oxytocin चल रहा है आईवी से। Nurse determine what is the medication is achieving the desired effect when she observe. ये कह रहा है कि ऑक्सीटोसिन अच्छा सा असर कर रहा है, ये तो बहुत सिंपल है। क्या काम करता है ऑक्सीटोसिन? आंसर है कॉन्ट्रैक्शन करता है। कॉन्ट्रैक्शन किसके करता है? मायोफाइबर्स के कॉन्ट्रैक्शन करता है। मायोफाइबर कौन से पाए जाते हैं? लिविंग लाइगेचर पाए जाते हैं। लिविंग लाइगेचर कैसे होते हैं? लिविंग लाइगेचर कैसे होते हैं? क्रिस क्रॉस पैटर्न होते हैं। कैसे होते हैं? क्रिस क्रॉस पैटर्न के होते हैं। क्वेश्चन है कहाँ होते हैं? आंसर है मायोमेट्रियम में होते हैं। कहाँ होते हैं? मायोमेट्रियम में होते हैं। और ये जो मायोमेट्रियम में होते हैं, मायोमेट्रियम में क्रिस क्रॉस पैटर्न में कॉन्ट्रैक्शन होंगे, ये तो बेटा फंडस यूटेराइन का साइज नॉर्मल हो जाएगा। फर्म मतलब हार्ड, ये एकदम सही है कि अगर ऑक्सीटोसिन चल रहा है तो फंडस हार्ड होना चाहिए। Increase lochia rubra, lochia rubra का बढ़ना, लोकिया रूब्रा यानी ये तो नॉर्मल है, रूब्रा तो निकलेगा ही ना, अभी तो इसको दो घंटे तो हुए तो रूब्रा ही निकलेगा भैया। समझ में आ रहा है क्या आपने कहा? ठीक है। डिक्रीज पेन, पेन बढ़ेगा ना, कॉन्ट्रैक्शन होगा तो पेन बढ़ेगा, पेन कम थोड़ी होगा बच्चे, पेन तो बढ़ता है। अच्छा रेज एंड ब्लू आंसर है बच्चे डी। सिंपल दिख रहा है कि आपको क्या फर्क, क्या फंक्शन ऑक्सीटोसिन का, वही तो टिक करना है। जो फंक्शन क्या है आपको लिखा है सामने कि यूट्रस को फर्म कर देगा, हार्ड कर देगा। सर ऑक्सीटोसिन डेक्सट्रोज के साथ नहीं दे सकते, बहुत बढ़िया बात कही बादल व्यास। तो ऐसा कर, तू ऐसा कर, क्वेश्चन लिख, NORCET को लेटर लिखो, जैसे ही क्वेश्चन एग्जाम में आ जाए ना तो लिखना कि सुनो सर ऑक्सीटोसिन डी फाइव के साथ नहीं देते, अतः मैं इसमें किसी प्रकार का आंसर टिक कर पाने में असमर्थ हूं, इसलिए या तो क्वेश्चन बदलिए, नहीं तो मैं आत्मदाह करूंगा कोचिंग कहां सामने, एम्स के सामने। नहीं देते हैं, तू दे रहा है क्या? क्वेश्चन में ऑलरेडी दे रखा है, तुझे आंसर देना है। वो मैं भी जानता हूँ कि बहुत रेयरली यूज करते डी फाइव के साथ, पर दे रहा है तो कर लेना, तो इस पे ध्यान दे लेना ऑक्सीटोसिन क्या करती है। चलो अगला क्वेश्चन। हाँ लालिमा तुझे बेटे, लीलिमा सिन्हा तुझे भी आंसर दूं? Couvelaire uterus, <clears throat> Couvelaire uterus is the sign of abruptio of placenta. Actual में क्या होता है देखो, प्लेसेंटा प्रीविया और abruptio placenta both is cause of APH. APH क्या होता है? एंटीपार्टम हेमरेज होता है 28 वीक के बाद and till second stage of labour, till second stage of labour.
If any bleeding is present, अगर कोई ब्लीडिंग है, इट विल कंसीडर एपीएच, इसको एपीएच कहते हैं। और एपीएच के दो मोस्ट कॉमन होते हैं, एक होता है प्लेसेंटा प्रीविया और एक होता है एब्रप्टियो। वासा प्रीविया भी एपीएच करता है, ये सारे एपीएच करते हैं, पर मेन कॉज कौन होते हैं, ये दोनों मिलकर 70% कॉज करते हैं एपीएच का। प्रिंसिप, ठीक है, गॉड ब्लेस बच्चे। आपने कहा सर क्या होता है? <clears throat> देखो क्या है abruptio placenta, it is the premature separation of placenta. Separation of placenta, मेरी बात बहुत ध्यान सुनो, ये जो प्लेसेंटा होता है वो चिपका होता है किससे, यूटेराइन कैविटी से, और उसको उसको सेपरेट होना चाहिए थर्ड स्टेज ऑफ लेबर में, तीसरी स्टेज ऑफ लेबर के अंदर उसको अलग होना चाहिए। पर अगर वो टाइम से पहले सेपरेट हो जाता है, 28 वीक के बाद कभी भी सेपरेट हो जाता है, तो उसे हम एपीएच में कंसीडर करते हैं और इसे हम कहते हैं एब्रप्टियो प्लेसेंटा। क्योंकि आप जानते हो कि एंडोमेट्रियम को खुद की पर्टिकुलर ब्लड सप्लाई नहीं होती, endometrium take the borrow the blood supply from the myometrium, उधार लेती है मायोमेट्रियम से ड्यूरिंग प्रेगनेंसी। कौन? एंडोमेट्रियम। और उस उधारी की, उधारी की आर्टरी का नाम होता है spiral artery. Spiral artery, spiral artery जो होती है बच्चे, वो क्या करती है, वो एंडोमेट्रियम को ब्लड सप्लाई करती है। किसे करती है? एंडोमेट्रियम को ब्लड सप्लाई करती है। अब सपोज करो कि जब प्लेसेंटा रप्चर होगा तो प्लेसेंटा कहां तक जुड़ा हुआ है, वो प्लेसेंटा मायोमेट्रियम तक जुड़ा होता है, हाँ या ना? एक्रेटा कहते हैं, फिर इनक्रेटा कहते हैं, फिर परक्रेटा कहते हैं। एक्रेटा तो नॉर्मल होता है, तो कहां तक चिपका होता है? मायोमेट्रियम तक। तो जब प्लेसेंटा टूटता है तो वहां ब्लीडिंग होती है और that some blood enter into the myometrium. जब ये ब्लड मायोमेट्रियम में एंटर कर जाता है तो मायोमेट्रियम में मसल्स फाइबर होते हैं, तो मसल्स फाइबर के अंदर ब्लड का कलेक्शन हो जाता है, और जब ब्लड का कलेक्शन हो जाता है थोड़े समय के बाद ब्लड का कलर बदलता है। तो जब ब्लड का कलर बदलेगा तो यूट्रस के अंदर जो ब्लड भरा हुआ है तो यूट्रस का भी कलर बदलेगा, तो यूट्रस का कलर ब्लूइश ब्लैक कलर हो जाता है, और जो ब्लूइश ब्लैक कलर का यूट्रस है उसे कोवुलियर यूट्रस कहते हैं, और Couvelaire uterus the sign of typically abruptio placenta. मैं समझा पाया आपको जो मैंने कहा आपसे? मैंने बहुत सिंपल तरीके से बोला है आपको, तो आपको शायद समझ में आ गया होगा। दोबारा बोल देता हूं। वैसे तो ये जो एंडोमेट्रियम होती है इसकी खुद की ब्लड सप्लाई नहीं होती, जब मायोमेट्रियम से उधार लेती है तो प्लेसेंटा मायोमेट्रियम तक अटैच होता है, तो ड्यूरिंग सेपरेशन ऑफ प्लेसेंटा कुछ ब्लीडिंग होती है, कुछ बाहर आ जाती है और कुछ मायोमेट्रियम में अंदर घुस जाती है। तो जो ब्लड मायोमेट्रियम के अंदर घुसेगा वो ब्लड वहां जमा हो जाएगा। जमा होने के बाद पहले वो रेड था, बाद में उसका कलर चेंज हो जाएगा, कलर उसका ब्लूइश ब्लैक हो जाएगा। तो क्योंकि मायोमेट्रियम में ब्लड भरा हुआ है जो कि ब्लूइश ब्लैक कलर का है, इसलिए पूरा यूट्रस की दीवार है ब्लूइश ब्लैक कलर की दिखाई देती है, और इस ब्लूइश ब्लैक कलर की Sir ji placenta percreta, when the placenta is goes beyond the myometrium and involved in the nearby structure, it is known as percreta. मैं बेटा दस बार बता चुका हूं आपको, ठीक है बच्चे। तो आपने कहा इसे कहते हैं क्या, कोवुलियर यूट्रस। तो सर कैसा होता है, ये जो यूट्रस दिखाई दे रहा है ना, ये यूट्रस की जो दीवार है ये ब्लूइश ब्लैक कलर की हो गई है। क्या हो गई है, ब्लूइश ब्लैक कलर की जो आपको वॉल दिखाई दे रही है। आपने कहा क्यों हुआ है, due to collection of blood, collection of blood हुआ है। आपने कहा कहाँ हुआ है collection of blood, collection of blood हुआ है मायोमेट्रियम के मसल्स फाइबर में। तो मायोमेट्रियम में कलेक्शन ऑफ ब्लड हो गया, इस वजह से जो यूट्रस है जो है वो ब्लूइश ब्लैक कलर का दिखाई दे रहा है। और ऐसे यूट्रस को हम कहते हैं कोवुलियर यूट्रस। क्या कहते हैं, कोवुलियर यूट्रस। समझ में आ रहा है बच्चे? चलो सुन लो बात करने में तो क्या परक्रेटा परक्रेटा तीन होते हैं, placenta accreta, placenta increta, placenta percreta, ठीक है। प्लेसेंटा एक्रेटा होता है when the placenta attach itself too deeply and too firmly into uterus. जब प्लेसेंटा पहुंच जाता है कहां तक, मायोमेट्रियम तक, पर उसमें एंटर नहीं होता, इसे कहते हैं accreta. When placenta is enter into the wall of the uterus, यानी कौन सी प्लेसेंटा जब रीच कर जाता है मायोमेट्रियम तक पहुंच जाता है घुस के अंदर, इसे कहते हैं इनक्रेटा। और जब placenta goes beyond the myometrium and attach and extending to the nearby structure, जैसे कि ब्लैडर तक पहुंच जाए, इसे कहते हैं परक्रेटा। तो जब नियर बाय स्ट्रक्चर तक पहुंच जाता है तो एक होता है मायोमेट्रियम तक पहुंचना एक्रेटा, मायोमेट्रियम में घुसना इनक्रेटा, मायोमेट्रियम को पार कर जाना परक्रेटा। परक्रेटा यानी पार कर जाना। अब तो समझ में आ गया होगा यार। अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन फटाफट पढ़ो, फटाफट पढ़ो बेटा।
फटाफट क्वेश्चन को पढ़ो सारे बच्चे। Okay. A 26 week pregnant female present with hypertension at the first time, there is a not no proteinuria, diagnosis of condition. ये कह रहा है कि देखो 20 वीक के बाद है, 20 वीक के बाद है तो कंफर्म है, और इसको हाइपरटेंशन है ये भी कंफर्म है, बट एक चीज़ याद रखना प्रोटीन यूरिया नहीं है, इसके प्रोटीन यूरिया नहीं है। यानी अब आपने कहा इसे क्या बोलेंगे, तो सबसे पहले बात करूं तो क्रॉनिक हाइपरटेंशन, क्रॉनिक हाइपरटेंशन कहते हैं the pregnancy, the before pregnancy, जो प्रेगनेंसी से पहले का हाइपरटेंशन चला आ रहा है उसे कहते हैं क्या बच्चे, क्रॉनिक। तो इससे पहले से नहीं हो रहा, पहली बार इसको 26 वीक के बाद हुआ है, तो पहला ऑप्शन तो गलत हो गया। आपने कहा ये भी याद रहेगा, अरे इजी क्वेश्चन है बहुत, पर थोड़ा सा दिमाग लगाएंगे तो गलत भी कर दोगे, तो एक्स्ट्रा दिमाग नहीं लगाना आपको, ठीक है। आपने कहा तो ठीक है। और बताओ सर प्रीक्लेम्सिया क्या होता है? प्रीक्लेम्सिया मैं आपको बता चुका हूँ, पहले बता देता हूँ, जेस्टेशनल हाइपरटेंशन होता है। शर्त यह है कि जेस्टेशनल हाइपरटेंशन होता है, मैंने कहा ठीक है, और प्रोटीन यूरिया होता है, और प्रोटीन यूरिया जब तक नहीं होगा तब तक आप इसे प्रीएक्लेम्सिया नहीं कहोगे। तो प्रीएक्लेम्सिया ये रहा, और इसमें कहीं भी हाई प्रोटीन यूरिया की जिक्र नहीं कर रहा, तो मतलब ये भी नहीं पॉसिबल है। सर एक्लेम्सिया, एक्लेम्सिया क्या होता है कि बच्चे प्री एक्लेम्सिया जो है इसमें अगर मैं कन्वर्जन को ऐड कर दूं तो इसे हम कहेंगे प्री एक्लेम्सिया। एक्लेम्सिया इसमें ना कन्वर्जन है ना प्रोटीन यूरिया है, तो एक्लेम्सिया भी नहीं हो सकता। आंसर जाएगा सी, जेस्टेशनल हाइपरटेंशन। आंसर इस क्वेश्चन का बहुत इजी है, ठीक है बच्चे। चलो अगला क्वेश्चन।
मैंने आज तक कोई क्लास ओपन नहीं करी है प्राइवेट करने के बाद, तो तुम बार-बार बोल के कोई फ़ायदा नहीं है। आज तक सिर्फ एक क्लास को ओपन करी है, वो है पेडिग्री। इसके अलावा आज तक कोई क्लास ओपन नहीं करी और कभी ज़िंदगी में करूंगा भी नहीं। अगर प्राइवेट की है तो पब्लिक कभी नहीं होगी। विजन म्यूजिक ले ले बेटा नाम। A patient who is using the copper T for the contraception presented with the 20 weeks pregnancy. एक महिला है जिसने कॉपर टी यूज किया था और 20 वीक की प्रेगनेंसी भी कर ली। मेहनत देखो तुम, कॉपर टी के बाद भी प्रेग्नेंट हो रही है, वो भी 20 वीक की है, नहीं कि मतलब अभी हुई है। आईयूसीडी प्लेस्ड, आईयूसीडी फिर भी अंदर पड़ी है, तो आईयूसीडी फिर अंदर है क्या, तो बच्चा कर क्या रहा है आईयूसीडी के साथ? टेल विजिबल, नीचे मुझे टेल दिखाई दे रही है, जो धागा होता है ना वो धागा दिखाई दे रहा है उसमें। She want to continue pregnancy, वो प्रेगनेंसी कंटिन्यू करना चाहती है। What is your next step, आप क्या करेंगे? मैंने कहा सर वो लगे रहने दो कॉपर टी, वो क्या है अब शोभा बनी हुई है। मैंने कहा अब कोई दिक्कत नहीं दे रही है तो काहे को कर रहे हो, ऐसा नहीं करते हैं। जैसे ही कंफर्म हो जाए कि ये प्रेग्नेंट हो चुकी है, पहला स्टेप ही ये है रिमूव आईयूसीडी, तुरंत आप आईयूसीडी को हटा दीजिए। बोला फिर बाद में फिर हम देखेंगे टर्मिनेट करनी है या नहीं करनी, प्रेगनेंसी टर्मिनेट करनी है या नहीं करनी, वो बाद की बात है। पहला स्टेप है कि आप आईयूसीडी को हटा दीजिए। तो आईयूसीडी हटाना, तो removal IUCD, removal IUCD, do medical ये गलत है, लीव आईयूसीडी, आईयूसीडी को रहने दो, क्या को रहने दो, नजर न लग जाए बच्चे को। तो आईयूसीडी की तांबा, तांबे का गंडा कर दिया है कि ताबीज बना दिया है कि फीटस के गले में कि बने रहने दो, हटेगा। तो ये तो कन्फर्म है कि रिमूव करनी है। तो पहला ऑप्शन तो मुझे मिल गया। सेकंड चीज क्या है, अब आपको पूछना है प्रेगनेंसी के बारे में। तो आप पूछना क्वेश्चन माता जी से, do you want to continue, continue करना चाहती हैं या मेडिकल टर्मिनेशन ऑफ प्रेगनेंसी करना चाहती है, दोनों चीजें पूछेगा। पर आप उनको बता दीजिएगा कि देखो आपको शायद जल्दबाजी में भावुक होकर डिसीजन आप ले रहे हो, पर मैं एक बात बता देती हूँ आपको, 54% केसेस में एबॉर्शन हो जाता है अपने आप।
और 17% केसेस में प्री टर्म बेबी होते हैं आईयूसीडी के बाद अगर डिलीवरी होती है तो। ये रिस्क रहेंगे, आपको कंटिन्यू करना है करिए, नहीं करना है तो आप मुझे बोल दीजिए, मैं एमटीपी करवा दूंगी। कॉन्ट्रासेप्टिव फेलियर गाइडलाइन में आता है एमटीपी के, लीगली वो एमटीपी करवा सकती है, क्योंकि तुम्हारा दिया गया शस्त्र, तुम्हारा ब्रह्मास्त्र फेल हुआ है तो गलती तुम्हारी मानी जाएगी, इसलिए वो एमटीपी करवाने की हकदार है। आपने कहा ठीक है सर। सर आप सोते हो या नहीं? हम्म। अगर मैं सोया ना तो तुम्हारा एग्जाम तक पहुंच पाना बहुत मुश्किल होगा। मैं जागता रहता हूं, तुम पढ़ते रहो, मैं पढ़ाता रहूं, जब तुम्हारा सिलेक्शन हो जाएगा तब दो तीन दिन आराम से सोऊंगा, पर तुम्हारे सिलेक्शन के बाद। ठीक है बच्चे, चलो। अब आपने कहा सर पर वो कह रही है कि उसे कंटिन्यू करना है, जब वो कह रही है कंटिन्यू करना है तो फिर तुम हाथ पकड़ के एमटीपी करोगे क्या उसका? फिर आप उसका एमटीपी नहीं कर सकते। जब वो नहीं करवा रही तो आप नहीं करोगे, फिर आंसर जाएगा remove IUCD and continue pregnancy. आप उसको रिस्क समझा दीजिए, रिस्क वो समझ गई, अब वो काम कर लेगी, पर आप उसे किसी चीज़ के लिए फोर्स मत करिए एमटीपी कराने के लिए। आपने बता दिया कि चौवन परसेंट केस में एबॉर्शन हो जाएगा, सत्तर परसेंट केस में उसको प्रीटर्म लेबर हो सकती है, पर आप फोर्स मत करिए। और जिन्होंने अभी तक क्लास को लाइक नहीं करा वो फटाफट क्लास को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, याद रखना। ठीक है बच्चे। नेहा कुमारी सर एक बात बात मुझे भी दे दो। बेटा कोई नहीं, मेहनत करो, देखो फेलियर से मत डरो, एग्जाम के रिजल्ट को सोच के एग्जाम मत दो, मेरी रिक्वेस्ट है, प्रेशर बहुत ज़्यादा आ जाता है, भाड़ में जाए जो होगा देखा जाएगा, मेहनत करो, मस्त एग्जाम लिखो। जिंदगी एग्जाम के बाद भी है कि जिंदगी एग्जाम है क्या, लाइफ इतनी सुनहरी है आगे जाकर, क्या है उतना टेंशन लेना, रिजल्ट का मत सोचो, अच्छे से एग्जाम लिखो, जो होगा देखा जाएगा। अजय कुमार गॉड ब्लेस यू बच्चे। अगला question, the next question on screen, फटाफट क्वेश्चन को पढ़े और आंसर करें सारे बच्चे, जल्दी।
भाला फेंक, गॉड ब्लेस यू बच्चे। N F Mac, God bless you बच्चे। A 3-year-old child with the weight of 12 kilograms having the loose motion, he is thirsty, drink eagerly, tears and absent and skin pinch goes back slowly. पहले तो मुझे बताओ ये जो डिहाइड्रेशन दिखा रहा है, ये डिहाइड्रेशन कौन सा डिहाइड्रेशन है? क्या ये माइल्ड है, क्या ये मॉडरेट है, क्या ये सीवियर है? ये कौन सा डिहाइड्रेशन है जो इस क्वेश्चन में चिल्ला चिल्ला के कह रहा है? बहुत बढ़िया बेटा, आपको मैं एक बार तरीका बता देता हूँ याद करने के, तो आप इसको इस प्रकार से याद रखिएगा। एक तरफ लिख लीजिएगा माइल्ड, एक तरफ लिख लीजिएगा मॉडरेट और एक तरफ लिख लीजिएगा सीवियर। कॉपी में फटाक से लिख लो, आगे फ्यूचर में दिक्कत नहीं आएगी। ठीक है बेटा, आपने कहा बताओ सर। पहला क्वेश्चन है कंडीशन। बच्चा कैसा होता है माइल्ड डिहाइड्रेशन में? अलर्ट होता है, कोई प्रॉब्लम नहीं आती, बच्चा अलर्ट होता है माइल्ड में। इसमें बच्चा रेस्टलेस होता है और इरिटेट होता है, किसमें? मॉडरेट में। इसमें बच्चा लिथार्जिक होता है। पहला क्वेश्चन। आईज के बारे में बताओ, आंखों के बारे में बताओ। माइल्ड के अंदर आंखें नॉर्मल डिहाइड्रेशन के अंदर माइल्ड आंखें जो होती हैं वो नॉर्मल होती हैं। सनकन आईज होती हैं मॉडरेट के अंदर, अरे हाँ या ना, और वेरी सनकन आईज होती हैं सीवियर के अंदर। क्वेश्चन समझ में आ रहा है? टीयर्स जो होते हैं, टीयर्स जो होते हैं वो प्रेजेंट होते हैं किसमें? माइल्ड में। यहां टीयर्स कैसे होते हैं? एब्सेंट, और यहां भी टीयर्स कैसे होते हैं? एब्सेंट। म्यूकोसा, म्यूकोसा किसके अंदर बच्चे? अब चेंज कर लेते हैं कलर। म्यूकोसा मॉइस्ट होता है माइल्ड के अंदर, ड्राई होता है मॉडरेट के अंदर और वेरी ड्राई होता है सीवियर के अंदर। जो प्यास है, थर्स्ट जो है, जो थर्स्ट है ये नॉर्मल होती है मॉड किसके अंदर? माइल्ड के अंदर।
ईगरली, ईगरली बहुत ज्यादा प्यास लगती है, ईगरली थर्स्ट होती है बच्चे किसके अंदर, मॉडरेट के अंदर। और ड्रिंक पुअरली, बहुत कम पानी पी पाता है थकने की वजह से, ड्रिंक, ड्रिंक पुअरली होता है सीवियर। स्किन पिंच के बारे में पूछे, पिंच टेस्ट के बारे में पूछे तो क्या टिक करिएगा कि इसका गोज बैक, याद रखना goes back quickly, goes back quickly, ये तेजी से वापस चली जाती है, ये जाता है स्लोली और ये होता है वेरी स्लोली। अब मुझे याद करके सामने आपके मैंने लिख दिए, अब आप इतना बता दीजिए इस सबसे कौन सा मैच कर रहा है, कौन सा मैच कर रहा है क्वेश्चन में। क्वेश्चन में जो मैच करेगा वही आपके आंसर है। तो क्वेश्चन में क्या मैच किया मैं बता देता हूं, इधर आ जाओ। लूज मोशन है, ड्रिंक ईगरली, ये साइन है मॉडरेट का। टीयर्स आर एब्सेंट, ये भी साइन किसका है, मॉडरेट का। Skin goes back slowly, not very slowly, ये भी साइन किसका है, मॉडरेट का। तो बेटा ये कौन सा डिहाइड्रेशन है, it is moderate, it is moderate. और मॉडरेट में होता है 75 एम एल पर के जी पर 4 आवरली। तो बच्चा 12 के जी का है तो पिचहत्तर इंटू बारह नौ सौ एम एल हर 4 घंटे में दिया जाएगा। आंसर आपके सामने है, क्या दिया जाएगा, ओ आर एस। भाई सिलेक्शन के बाद मिलूँगा आपसे, क्या लाऊं आपके लिए, पेरेंट्स को ले आना, चाय पियेंगे फिर अपन बैठ के ऑफिस में, ठीक है। सेंटू, हाँ मेरे पास स्कूटर है बेटा वो अभी भी। आप बाकी के ट्रीटमेंट पे बता दो, बाकी का ट्रीटमेंट ले। अगर माइल्ड है तो ओ आर एस देते हैं। अगर बच्चा 2 साल से छोटा है तो 500 एम एल पर डे देते हैं। 2 से 10 साल का है तो 1000 एम एल पर डे देते हैं। 10 साल से बड़ा है तो 2000 एम एल पर डे देते हैं। ये रहा माइल्ड का। मॉडरेट का मैंने बता दिया, सीवियर का मैंने लास्ट क्लास में बताया था आपको।
ठीक है। आपने कहा सीवियर का बता दीजिए, सीवियर का बता देता हूँ। अगर बच्चा एक साल से छोटा है, अगर बच्चा एक साल छोटा है तो 100 एम एल पर के जी इन 6 आवर, और बच्चा एक साल से बड़ा है तो 100 एम एल पर के जी इन 3 आवर्स। अरे हाँ है ना। और ये है आर एल, और आर एल जाएगा आई वी। अब ठीक है, समझ आ गया, निकाल लोगे अब तो। अरे बता तो दिया सारा फ्लूइड कैलकुलेशन बेटा, आप कितना बताऊं, हर चीज़ तो बता दी मैंने आपको यार, सब चीज़ तो बता रहा हूँ, छोड़ा क्या है मैंने। जिंक सुन लीजिए, जिंक की टैबलेट देते हैं, आपने कहा कब, अप टू 6 मंथ, 6 महीने तक का एज है तो 10 एम जी पर डे देते हैं, और 6 महीने से बड़ा बच्चा है तो 20 एम जी पर डे देते हैं। अरे हाँ या ना, और 14 दिन तक देते हैं। अब ठीक है, नहीं मॉडरेट का एज से लेना देना नहीं है, वेट से लेना देना है। ठीक है बच्चे, ये 25 नहीं होता टेट, क्या तू नींद में है क्या? चलें अगला क्वेश्चन, ये आज का लास्ट क्वेश्चन है जो हम कर रहे हैं। ठीक है बेटा, आज का last question, today last question is that. चुस्ती आ रही है तुझे, मत चुस्ती मत करो भैया।
Okay, the pathophysiology, the pathophysiology of Tet spell is decrease in the systemic vascular resistance, increase right to left shunt, which lead to bunch more thing and just keep increasing the right to left shunt. Severity of cyanosis best decided by. एक बात ढंग से सुन, ये डिजीज़ का नाम है टेट्रालॉजी ऑफ फैलेट। आपने कैसे पता लगाया? मैंने कहा टेट स्पेल से। अरे बहुत बढ़िया दिमाग लगाया। मैंने कहा नहीं तो क्या हल्के में ले रहा तो टेट स्पेल है तो टेट्रालॉजी ऑफ फैलेट है। टेट्रा मीन्स कितने होते हैं? चार। तो टेट्रा मीन्स चार कौन से होते हैं? एक तो इसके अंदर होता है वीएसडी, एक इसके अंदर होता है पल्मोनरी स्टेनोसिस, एक अंदर होता है राइट वेंट्रिकुलर हाइपरट्रॉफी और एक होता है ओवर राइडिंग ऑफ एओटा। ये चार प्रॉब्लम मिलाकर कहलाती हैं टेट्रालॉजी ऑफ फैलेट। आपने कहा ठीक है। अब आपने कहा सर कैसे होता है, एक बात ध्यान सुनिएगा बेटा जो मैं कह रहा हूँ। आपने कहा डायग्राम बना दीजिए, मैंने कहा येलो डायग्राम किसका? टेट्रालॉजी ऑफ फैलेट का। ये रहा हार्ट, हार्ट में कितने चैम्बर होते हैं? चार। ये क्या हो गया? राइट वेंट्रिकल, ये क्या हो गया? लेफ्ट वेंट्रिकल, ये हो गया राइट एट्रियम, ये हो गया लेफ्ट एट्रियम, ये हो गया इन्फीरियर वेना केवा, ये हो गया सुपीरियर वेना केवा। यहाँ से निकलती है पल्मोनरी आर्टरी, यहाँ से निकलती है पल्मोनरी आर्टरी। पल्मोनरी आर्टरी किस में जाएगी? लंग्स में। लंग्स से क्या निकलेंगी? पल्मोनरी वेन, जो कहाँ जाएंगी? लेफ्ट एट्रियम में। ये है इन्फीरियर वेना केवा, ये है सुपीरियर वेना केवा। यहाँ होता है ट्राइकस्पिड, यहाँ होता है बाइकस्पिड। अपने का प्रॉब्लम का नाम बताओ, मैं बता रहे हैं। तो यहाँ हुए, यहाँ पर हुआ है क्या? पल्मोनरी स्टेनोसिस। इस जगह पर नैरोइंग हो गया पल्मोनरी वाल्व, तो ये प्रॉब्लम पहली कहलाई पल्मोनरी स्टेनोसिस। यहाँ पर पाया जाता है डिफेक्ट जिसका नाम है वीएसडी। तो ये हो गया बच्चे वीएसडी, ये हो गया प्रॉब्लम नंबर टू। इसमें जो पल्मोनरी आर्टरी में ब्लड को पंप करने की जिम्मेदारी राइट वेंट्रिकल की होती है, तो राइट वेंट्रिकल को ज़्यादा फोर्स लगाना पड़ेगा, तो राइट वेंट्रिकल ज़्यादा फोर्स लगाएगा तो राइट वेंट्रिकल की दीवार क्या हो जाएगी? मोटी, और राइट वेंट्रिकल की दीवार मोटी हो जाएगी तो इसे कहते हैं राइट वेंट्रिकुलर हाइपरट्रॉफी। ये हो गया साइन नंबर थर्ड। तुमको समझ में आ रहा है क्या बच्चे? हम्म। आपने कहा ठीक है बताओ सर और क्या, एक और रह गया। आपने कहा overriding of aorta. Overriding of aorta क्या होता है? एओटा जो निकलता है लेफ्ट वेंट्रिकल से, जो एओटा लेफ्ट वेंट्रिकल से निकलता है वो लेफ्ट से भी निकल रहा है, थोड़ा सा कहाँ से निकल रहा है? राइट से। इसे कहते हैं ओवर राइडिंग ऑफ एओटा। क्या कहते हैं? Over riding of aorta. Clear बच्चे? आपने कहा ठीक है। तो ये जो प्रॉब्लम है सामने देखने को मिलेगी। अब ये क्वेश्चन क्या कह रहा है? क्वेश्चन ये कह रहा है कि ब्लू स्पेल होता है, यानी कि अगर ब्लड का फ्लो ऐसे हो रहा है, अगर ब्लड का फ्लो ऐसे है, तो आपने कहा ऐसे ब्लड का फ्लो क्यों होगा? मैं बताता हूँ, क्योंकि देख बेटा ऐसा है कि राइट वेंट्रिकल की हाइपरट्रॉफी हो चुकी है और पल्मोनरी आर्टरी ब्लड ले नहीं रही। मेरी बात सुन, पल्मोनरी आर्टरी ने मुंह फुला रखा कि मैं तो नहीं लूँ, क्या ब्लड, तो मैं तो नहीं लूँ। किसको बोल रही है? राइट वेंट्रिकल को। तो राइट वेंट्रिकल कह रहा ले ले यार, कौन लेगा फिर, तू नहीं लेगी तो। बोला किसी को दो, मैं तो नहीं ले रही क्योंकि यहाँ तो ये क्या करके बैठी है, स्टेनोसिस। तो इसने कहा कि ठीक है नहीं ले रही तो ये जोर लगाने की कोशिश करता है कि ले ले भाग्यवान, तू कोई तो लो भाई, ये ब्लड को मैं रखूँ कहाँ, तुम कोई ले ही नहीं रहा। तो बोला नहीं मैं तो नहीं लूँ। तो इस चक्कर में राइट वेंट्रिकल ने मुंह फुला लिया। किसके चक्कर में? इसके चक्कर में। कौन है ये? पल्मोनरी स्टेनोसिस के चक्कर में राइट वेंट्रिकल मुंह फुला के बैठा है। फूलना यानी हाइपरट्रॉफी, हाइपरट्रॉफी हो गई राइट वेंट्रिकल में, तो गुस्सा ज्यादा आ गया, गुस्सा ज्यादा तो प्रेशर ज्यादा, और प्रेशर ज्यादा है तो राइट वेंट्रिकल ने कहा कि सुन तू नहीं ले रही तो कोई और लेगा। और अब किसको दे रहा है ये? लेफ्ट वेंट्रिकल को। इसको दे रहा है लेफ्ट वेंट्रिकल को। तू न सही तो कोई और सही, तेरे आसपास का ही सही। तो जब राइट वेंट्रिकल का ब्लड पल्मोनरी आर्टरी में नहीं जा रहा तो फिर वीएसडी के थ्रू कहां चला जाएगा? लेफ्ट वेंट्रिकल में। और जैसे ही शंट क्या बन गया, left to right, right to left, इसका मतलब ये डिजीज कैसी हो गई? साइनोटिक। तो ये तो कंफर्म है कि tetralogy of Fallot cyanotic CHD है। अरे समझ में आ रहा है क्या रे तुम लोगों को? आ गया ना? बिल्कुल। अब ये कह रहा है ये राइट वेंट्रिकल जितना ब्लड इधर देगा साइनोसिस उतना ज्यादा होगा। राइट वेंट्रिकल जितना ब्लड लेफ्ट वेंट्रिकल को देगा उतना ही ज्यादा साइनोसिस होगा। ये कह रहा है, क्वेश्चन समझो, ये कह रहा है increasing right to left shunt, कौन सी ऐसी चीज है जो राइट से लेफ्ट शंट को बढ़ा रही है? तुम बताओ कौन सी ऐसी चीज है जो लेफ्ट से राइट से लेफ्ट को बढ़ा रही है? वो चीज का नाम है पल्मोनरी स्टेनोसिस। ये ले नहीं रही ना ब्लड, ये ले नहीं रही तो फिर जोर लगाना पड़ रहा है किसको? राइट वेंट्रिकल को। ये जितना मना करेगी राइट वेंट्रिकल उतना ब्लड देगा किसको? लेफ्ट वेंट्रिकल को। जितना ब्लड लेफ्ट में जाएगा बॉडी उतनी ज्यादा क्या पड़ेगी? ब्लू, और जितनी नीली पड़ेगी उतनी ज्यादा क्या हो जाएगा? साइनोसिस। तो बेटा आंसर है पल्मोनरी स्टेनोसिस की सीवियरिटी जितनी ज्यादा होगी साइनोसिस उतना ज्यादा होगा। तो आंसर है degree of pulmonary stenosis, answer is D. सबसे ज्यादा किस पे? ऐसा नहीं है कि बाकियों पे डिपेंड नहीं करता, बेस्ट पूछा है और बेस्ट है पल्मोनरी स्टेनोसिस की सीवियरिटी। जितना वो मना करेगी उतना वो कहीं और देगा। ब्लड की बात कर रहा हूं, समझ में आ रहा है? आपने कहा सर ब्लू स्पेल, ये जो टेट स्पेल है ये कितने एज तक के बच्चों में होता है? तो टेट स्पेल मुख्य 24 महीने तक की एज में बच्चों को देखने को मिलता है। और टेट स्पेल का मैनेजमेंट पूछा जाए तो सबसे पहला स्टेप है नी चेस्ट पोजीशन दी जाती है बच्चे को, नी चेस्ट या इसे स्क्वेटिंग पोस्चर कहते हैं, ये दिया जाता है।
इसके बाद अगर इससे फ़ायदा ना हो तो 100% ऑक्सीजन एडमिनिस्ट्रेशन किया जाता है। फिर हम थर्ड नंबर पे मॉर्फिन सल्फेट देते हैं, चौथे नंबर पे हम सोडियम बाइकार्बोनेट देते हैं और साथ में क्या देते हैं, फ्लूइड। और पांचवें नंबर पे हम करते हैं डॉक्यूमेंटेशन ऑफ ऑल फाइंडिंग। जितनी हमने देखे हैं सारी चीज़ें हमने जो की हैं उन सब का हम क्या करेंगे, डॉक्यूमेंटेशन। आई होप आपको मेरी बातें समझ में आ रही होंगी। बूट शेप हार्ट होता है, बूट शेप हार्ट होता है टेट्रोलॉजी ऑफ फैलोट के अंदर, याद रखिएगा। शुभम प्रजापत सर आपकी वॉइस कम आ रही है, बहुत जल्दी बता दिया तूने, ढाई घंटे के बाद तुझे मेरी आवाज़ कम आई है। ये बोल तुझे सुनना बंद हो गया है, तेरी बैटरी चार्ज कर ले, ठीक है बेटा। तो आई होप आज की क्लास आपको मैंने जितनी सारी चीज़ें बताई हैं वो आपको समझ में आ गई होंगी। आई होप मेरी क्लास आपको कोई एग्जाम में कुछ फ़ायदा देगी। ध्यान से सुनना। ए, दस दिन बचे हैं आपके पास, टेन डेज हैं लास्ट आपको पढ़ने के। कुछ नया मत पढ़िएगा, मैं एक बार आपको क्लियर कर दूं, नया बिल्कुल मत पढ़िएगा इस समय। सर पढ़ना क्या है, मैं एक बार बात बता दूं, थ्योरी में सिर्फ डेटा याद कर लो, एक बार डेटा फास्ट रिवाइज कर लो। किसमें, थ्योरी में। ये मैं दस दिन की स्टडी बता रहा हूं, अगले दस दिन तक आप ध्यान सुनना जो मैं कह रहा हूं। अगले दस दिन तक थ्योरी में जितने डेटा हैं, ओबीजी में, एमएसएन में, पीडिया में, फार्मा में, फंडा में, एनाटॉमी में, साइकेट्रिक में, जितने डेटाबेस क्वेश्चन है वो फटाफट फटाफट रट लो, डेटा गलत नहीं होनी चाहिए। उसके बाद जो यूट्यूब की कॉपी है, जो यूट्यूब की कॉपी है, उस यूट्यूब की कॉपी में जितने जल्दी रिवीजन करो उतना ज़्यादा फायदा हो जाएगा। तो फास्ट रिवीजन शुरू कर दीजिए यूट्यूब की कॉपी का। और बच्चे एमसीक्यू, एमसीक्यू आपने जो बुक निकाल ली है उस बुक में जो क्वेश्चन आपको नहीं आते थे आपने उनको स्टार बनाए थे, रिवीजन में उन्हीं क्वेश्चन को रिपीट करिए जो आपको पहले नहीं आए थे, जो आ चुके हैं उनको दोबारा मत करिएगा। ये तीन चीजें कर लीजिए, दस दिन में आराम से कॉन्फिडेंस आएगा, बूस्ट होगा, मेरी गारंटी है। अरे बादल कोई बात नहीं, अरे बादल इतना सीरियस मत हो, मेरे लिए तुम सब बच्चे हो, मैं किसी को ऐसे ही नहीं, मैं तो ऐसे इंटेंशनली मैं नहीं बोलता किसी को, ना मैं किसी का कुछ बुरा फील करता हूँ। क्वेश्चन बच्चे पूछते ही हैं, no problem Badal, cheer up and we really proud of you, अच्छे से पढ़ाई करो, मेहनत करो, ठीक है बेटा। तो ये सारी चीज़ें थ्योरी हैं, डेटा जो रिवाइज कर लेना, यूट्यूब कॉपी को रिवीजन कर लेना, और एमसीक्यू जो आपको पहले गलत हुए थे, सिर्फ गलत वाले क्वेश्चंस को ही वापस से रिवाइज करना है, नए पुराने क्वेश्चन जो आप पहले सही कर चुके थे उसको दोबारा पढ़ने की कोशिश मत करिएगा, ठीक है बच्चे, वो आप पहले से कर चुके हो। तो क्लास पब्लिक रहेगी, मैं प्राइवेट नहीं कर रहा, पब्लिक ही रहेगी, आप इसको जब टाइम मिले तब देख लेना।
ठीक है बच्चे, अब जाते आते आपको दो लाइन सुना देते हैं जिससे कि आपका दिन अच्छा जाए। तो इरशाद करिए, सब इरशाद करिए फटाफट, सुनाए दो लाइन आपको। चलो सुनिए। हर एक दास्तां चाहेगी किरदार भाई का, ये आपकी और मेरी बात है। हर एक दास्तां चाहेगी किरदार भाई का, महसूस करके देखो कभी प्यार भाई का। हर एक दास्तां चाहेगी किरदार भाई का, महसूस करके देखो कभी प्यार भाई का। तब हार मान लेती है सारी मुसीबतें, तब हार मान लेती हैं सारी मुसीबतें, बनता है भाई जब भी मददगार भाई का। I hope आपको समझ में आ गई होगी। तो ये आपकी और मेरे बीच की बात है, दो भाइयों के बीच की बात है। और बहुत जल्दी मिलेंगे आपसे अगली क्लास में। हो सकता है क्लास में मैं मैराथन लूँ, अगर सब ठीक रहा तो I will take marathon, because मैंने प्रॉमिस किया है आप लोगों से, तो मैं मैराथन लूँगा आपका, पर टाइम मिलेगा तो मैं लूँगा ज़रूर। अभी थोड़ा सा टाइम का इश्यू है, बट क्योंकि मैंने प्रॉमिस किया था, मैं, मैं जानता हूँ कि कुछ लोग नमक हराम होते हैं, वो चीज़ें नहीं करते, वो कभी अप्रिशिएट भी नहीं करते चीज़ों को, और वो कभी भी नहीं करेंगे। चाहे वो, वो कहते हैं ना, जो, जो टीचर का नहीं वो किसी का नहीं, वो जॉब का भी नहीं और वो एग्ज़ाम का भी नहीं। अगर एग्ज़ाम में चोरी छुप के पढ़ के एग्ज़ाम में सिलेक्शन ले भी लिया ना, तो ज़िंदगी के एग्ज़ाम में फेल है सौ percent. If you are not devoted and you are not faithful for a teacher, then definitely you will not get success. And selection is very minor thing. Life selection के बाद भी है, और ज़िंदगी में हर रोज़ एग्ज़ाम है। एक एग्ज़ाम में पास हो गए तो दस एग्ज़ाम में फिर फेल हो गए। इसलिए always I admire my teacher till now. मैं आज भी मेरे टीचर का एडमायर करता हूँ when ever I see them. जब भी मैं उनको देखता हूँ मैं उनको एडमायर करता हूँ, हमेशा उनको फ़ोन करता हूँ, बातचीत होती है, because I feel I am here just because of them. पर कुछ को लगता है, कहते हैं ना, अंधे की जब आंखें ठीक होती हैं सबसे पहले वो छड़ी को छोड़ता है। जब सिलेक्शन हो जाता है तो सबसे पहले भूल जाता है कि पढ़ाया किसने था। पर कोई बात नहीं, मैं उन लोगों के चक्कर में उन बच्चों का बुरा नहीं कर सकता जो मुझ पे डिपेंड हैं। इसलिए मैं मैराथन लूँगा, अभी नहीं पर लूँगा जल्दी, पर डेट फिक्स नहीं है, पर मैराथन में लूँगा। कोई बात नहीं, जो इसे छुप के देखना है वो छुप के देख लेगा, इसको आराम से देखना है वो ऐसे देख लेगा। I will take marathon definitely. और ये कन्फर्म है, वो क्लास प्राइवेट होगी, इसलिए जितना फ़ायदा ले सको उतना ले लेना। I will try to take my best. ठीक है बच्चे, चलो अब हम चलते हैं और बहुत जल्दी आपसे मिलेंगे अगली क्लास में, जब भी क्लास होगी। तब तक के लिए पढ़ते रहिए। ठीक है बच्चे, गुड नाइट, शुभ रात्रि, सब बाखैर।